This channel does not promote or promotion any illegal activities. All content provided by this channel is meant only for educational purpose only.
Hello दोस्तों, स्वागत है आपके हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज की इस video में हम बात करने वाले हैं साउथ की सुपरस्टार ram pothineni की करियर की सबसे बड़ी मूवी जिसका नाम है स्कंद। तो दोस्तों अगर आप भी ram pothineni की फ़ैन हो और अगर आप स्कंद मूवी को देखना चाहते हो और साथ ही साथ इस मूवी को budget and box office collection को जानना चाहते हो तो इस video में अंत तक जरूर बने रहिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना नाम भी ना भूलिएगा। स्कंद द अटैकर अनुवादित Hindu god of war son of Lord Shiva एक दो हज़ार तेईस की भारतीय तेलुगु भाषा की एक्शन फिल्म है जो बोयापति श्रीनू के द्वारा लिखित और निर्देशित है और इसमें ही दोनों की श्रेणी की और भाषा की एक्शन फिल्म है जो बोयापति श्रीनू के द्वारा लिखित और निर्देशित अजो स्टूडियोज के सहयोग से श्रीनिवास की सिल्वर स्क्रीन के तहत श्रीनिवास की चित्तूरी के द्वारा निर्मित है। फिल्म में ram pothineni दोहरी भूमिकाओं में है, Sreeleela साई मंजरेकर और प्रिंस की सेसिल है। फिल्म की आधिकारिक की घोषणा फरवरी 2022 में अस्थायी की शीर्षक बोयपति रापो के तहत की गई थी, जबकि आधिकारिक का शीर्षक स्कंद की घोषणा जुलाई 2023 में की गई थी। मुख्य फोटोग्राफी अक्टूबर 2022 में शुरू हुई और अगस्त 2023 में समाप्त हुई। संगीत थमन एस के द्वारा रचित है, जबकि छायांकन और संपादन क्रमशः संतोष डेडेक और तमी राजू की द्वारा संभाला जाता है। स्कंद को 28 सितंबर 2023 को रिलीज किया गया था और इसे आलोचकों से मिश्रित से नकारात्मक की समीक्षा मिली। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री रायुडू की बेटी की शादी होने वाली है और तेलंगाना के मुख्यमंत्री रंजीत रेड्डी का बेटा जो मेहमान के रूप में विवाह स्थल पर पहुंचा, सभी को आश्चर्यचकित करते हुए विवाह स्थल से भाग गया। इससे दोनों मुख्यमंत्री नाराज हो जाती है और एक दूसरे को चुनौती देती है कि घटना से क्रोधित रायडू ने बदला लेने के लिए संजीत की रंजीत रेड्डी के बेटे को मारने के लिए एक हत्यारे को काम पर लगाया। इस बीच बिना नाम वाला एक नायक रायडू को बेटी और रंजीत रेड्डी की बेटी बिना नाम वाली महिला नायक जो उसकी सहपाठी भी होती है का अपहरण कर लेता है। यह अपहरण काउन ग्रुप कंपनी के सीईओ रुद्रा क्रांति रामकृष्ण राजू से जुड़ा है, जो अपनी मौत की सज़ा का इंतजार कर रहे हैं और रंजीत रेड्डी और रायडू दोनों ने अपनी आवेदन को वैध बनाने से इनकार करने के कारण उन्हें गलत तरीके से जेल में डाल दिया। यह पता चला है कि रामकृष्णा राजू वास्तव में नायक के पिता मणिक्रांत राजू की सबसे अच्छे दोस्त है। नायक रामकृष्णा राजू की बेगुनाही को सबूत की साबित करना चाहता है, क्योंकि उसे अपनी बेटी की रुद्रागंती प्रणीता को किसी भी नुकसान से बचाने के लिए दोष लेने के लिए मजबूर किया गया था, क्योंकि उसे रंजीत और रायडू ने बंदी बना लिया था। कोई विकल्प नहीं होने पर रंजीत और रायडू ने रामकृष्णा राजू को जेल से छुड़ा लिया और जिसके बाद दोनों नायक और उसके परिवार पर हमला किया, जहां नायक की हमशक्ल ने उन्हें बचा लिया। आखिरकार रंजीत और रायडू ने मीडिया के सामने अपने अपराध कबूल कर लिया, जहां उन्हें पता चला कि जिसने नायक और उसके परिवार को बचाया वह वास्तव में मेरको का एक ही मुख्य खात की हत्यारे हैं और रामकृष्ण राजू की बेटी की प्रीणित का प्रेम भी है। 18 फरवरी 2022 को श्रीनिवास सिल्वर स्क्रीन ने अपनी अगली फिल्म की घोषणा की, जो बोयापति त्रिनु के द्वारा निर्देशित है और इसमें ram pothineni मुख्य भूमिका में होंगे। इसे अस्थायी के तौर पर बोयापति रापो नाम दिया गया था। 1 जून 2022 को हैदराबाद में एक मुहूर्तम पूजा आयोजित की गई थी। 5 अक्टूबर 2022 को Sreeleela को पहली बार ram pothineni के साथ मुख्य महिला भूमिका निभाने की घोषणा की गई थी। 3 जुलाई 2023 को एक झलक जारी की गई, जिसमें सकन शीर्षक का पता चला। मुख्य फोटोग्राफी 6 अक्टूबर 2022 को हैदराबाद की रामोजी फिल्म सिटी में पहले शेड्यूल के साथ शुरू हुई। दूसरा शेड्यूल नवंबर में शुरू हुआ और इसमें एक एक्शन सीक्वेंस शामिल था। तीसरा शेड्यूल जनवरी 2023 में शुरू हुआ। शेड्यूल में पोथिनेनी और Sreeleela का एक ही दोषियों में शामिल था। साउंड की और बैकग्राउंड की बैकग्राउंड स्कोर एस की थमन की द्वारा तैयार किया गया, जो कांदीरेंगा और मसाला 2013 और पडंगा चेस्को के बाद पोथिनेनी के साथ अपने चौथे सहयोग में है। सरे नेडू 2016 और अखंड 2021 के बाद बोयापति त्रिनु के साथ तीसरा सहयोग। पहला एल्कन की नी चुट्टू चुट्टू 3 अगस्त 2023 को जारी किया गया था। दूसरा एक शीर्षक गंदरम्बाई 18 अगस्त 2023 को जारी किया गया था। तीसरा एकल शीर्षक दुमरे दुम्मा 30 अगस्त 2023 को जारी किया गया था। चौथा एकल शीर्षक कलट मामा 18 सितंबर 2023 को जारी किया गया था और सकन को पहले ही 20 अक्टूबर 2023 को हिंदी, तमिल, कन्नड़ और मलयालम भाषाओं की डब संस्करणों के साथ तेलुगु में रिलीज किया जाना था, लेकिन इसे 28 सितंबर 2023 तक बढ़ा दिया गया। सकन को आलोचकों से मिश्रित की समीक्षा मिली।
सकारात्मक नकारात्मक की समीक्षा मिली, जिन्होंने पोथिनेनी की प्रदर्शन और एक्शन दृश्यों की प्रशंसा की, जबकि इसकी कहानी और पटकथा की आलोचना की। एक से तेईस तेलुगु ने पैंतीस स्टार दिए और लिखा, सकन एक सामूहिक की प्रदर्शन ऊर्जावान एक्शन दृश्यों और देखने के लायक की नृत्य प्रस्तुत करती है, जबकि प्रशंसक और जनता इस हाई वोल्टेज मनोरंजन फिल्म का आनंद लेंगे। फिल्म की सरल की फिल्म की सरल कहानी है कि कार्तिकेय की एक्शन दृश्य और सुसत की दूसरा भाग दूसरे को पसंद नहीं आएगा। यदि आप इन पहलुओं से सहमत हुए तो आप इस सप्ताह के अंत में यह फिल्म देख सकते हैं। टाइम्स ऑफ इंडिया की निशिता नयापति ने 25 स्टार दिए और लिखा, सकन ऐसी फिल्म नहीं है जिसे आप तक की उम्मीद करते हैं, लेकिन जब इसमें केवल राम और कुछ एक्शन सीक्वेंस होते हैं तो मनोरंजन के लिए बहुत कुछ नहीं बचता है। द साउथ फर्स्ट की प्रकाश पचेती ने पंद्रह पाँच स्टार दिए और लिखा, सकन बोयापति त्रेनों की एक नियमित नियमित और फार्मूला बंद कथा है। यह एक तर्कहीन कहानी और बेतुकी कॉमेडी के साथ बड़े पैमाने पर दर्शकों में अर्थहीन अफीम पैदा करता है, यहाँ तक कि मौज मस्ती के दिन को भी खराब कर सकता है। गणेश विसर्जन ओटीटी प्ले की त्रिवर्तन की नादा धूर ने पंद्रह स्टार दिए और लिखा, सगन एक ऐसी फिल्म है जो बोयापति की पिछली फिल्म विनय विद्या राम को भी असीम के रूप से बेहतर बनाएगा। यह कहने के लिए बहुत कुछ नहीं है, यह सिर्फ एक काम की एक बुरा दिन है। फिल्म निर्माता के लिए ram pothineni की पटकथा चयन संबंधी समस्या जारी रही है और संगीतकार की थमन जो कि एक्शन मनोरंजन की शौकीन है, बड़े अंतर से चूक गए। अभिलाषा की चेरुकुरी की सिनेमा एक्सप्रेस ने पंद्रह स्टार दिए और लिखा, सकन शायद ताबूत में आखिरी कील है, हो सकता है जो कि बोयापति फार्मूला है। द हिंदू की संगीत देवी डंडू ने फिल्म की आलोचना की और लिखा, कहानी कहने की चरित्र चित्रण, संगीत या एक्शन कोरियोग्राफी में कोई नवीनता नहीं होने के कारण सकन फूला हुआ है। यह उच्च की डेसिबल समूह की उत्सव के उत्सव में इतना निरंतर है कि आप अपना शोर बनाए रखना चाह सकते हैं। ईयरफोन रश करना आसान है। अंत में जब हमें पता चलता है कि दूसरा भाग होने वाला है तो यह एक खतरे की तरह लगता है। डेक्कन क्रॉनिकल की बीपीएस की प्रकाश ने चरित्र चित्रण और पटकथा लेखन की आलोचना की, जबकि इसे नासमझी प्रून की रक्त रंजित एक्शन गया करार दिया। फिल्म का अंतिम दृश्य एक टैगलाइन अनफोल्ड इन सकन के साथ प्रदर्शित होता है, जो कि अगली कड़ी की ओर से इशारा करता है।
और Ram Pothineni की एक ही दोनों की और अपने प्रदान के बाद उन्होंने वैशाखी की और आलोचनात्मक की सफलता रेडी 2008 में अभिनय किया। इसके बाद कंदीरंगा की 2011 की सफलता से पहले वैशाखी की असफलताओं की एक श्रृंखला की गई। पोथिनेनी की अन्य उल्लेखनीय की कार्यों में पंडंगा चिस्को और Ram Pothineni का जन्म 15 मई उन्नीस सौ अट्ठासी को हैदराबाद में मुरली पोथिनेनी के घर हुआ था। वह तेलुगु फिल्म निर्माता त्रिवंती रवि किशोर की भतीजे अभिनेता सरवान उनकी चचेरे भाई है। उनका परिवार विजयवाड़ा, आंध्र प्रदेश का रहने वाला है। पोथिनेनी की पहली बार तमिल भाषा की लघु फिल्म आदियालम 2002 में दिखाई दी, जहां उन्होंने 18 वर्षीय एक ड्रग एडिक्ट की भूमिका निभाई। इसके बाद उन्होंने 2006 में देवदासु के साथ थिएटर में अपनी शुरुआत की। उनकी दूसरी फिल्म ईशा सहानी के साथ जगदम सुकुमार की द्वारा निर्देशित थी। इसके बाद वह त्रीनु वैतला की द्वारा निर्देशित जेनेलिया डिसूजा के साथ रेडी में दिखाई दिए, जो व्यावसायिक के रूप से सफल रही। सफल रही। 2009 में उनकी दो रिलीज मस्का और गणेश जस्ट गणेश। 2010 में पोथिनेनी की केवल एक रिलीज थी, राम कृष्णा कृष्णा दिल राजू की द्वारा निर्मित और त्रिवास की द्वारा निर्देशित पोथिनेनी की अगली फिल्म कंदीरेंगा 2011 थी। बाद में उन्होंने एडू कांटे की प्रेमता में अभिनय किया। 2012 की तमन्ना के साथ करुणा करण की द्वारा निर्देशित और त्रिवांती रवि किशोर की द्वारा निर्मित। 2013 में पोथिनेनी भास्कर की द्वारा निर्देशित और बी वी एस एन प्रसाद की द्वारा निर्मित कृति खरबंदा के साथ ओंगोल की गीता में दिखाई। उसी वर्ष उन्होंने एक्शन कॉमेडी मसाला में वेंकटेश के साथ सह अभिनय किया, जो हिंदी फिल्म बोल बच्चन की रीमेक थी, जिसका निर्देशन की विजय भास्कर ने किया था और त्रिवंती रवि किशोर की संयुक्त रूप से निर्मित थी ड्यूस बाबू। 2015 में पोथिनेनी ने दो फिल्मों में पडंगा चिस्को और शिवा में अभिनय किया, जबकि गोपीचंद मालिनी के द्वारा निर्देशित पडंगा चिस्को एक ही व्यावसायिक की सफलता थी। शिवम अपने करियर की सबसे बड़ी विफलताओं में से एक के रूप में समाप्त हुआ। 2016 में उनकी दो रिलीज हुई, दोनों उनकी अपनी प्रोडक्शन हाउस त्रिवंती मूवीज के द्वारा निर्मित नैनो शैलजा, जो एक व्यावसायिक की सफलता थी, और संतोष श्रीनिवास के द्वारा निर्देशित हाइपर, जो बॉक्स ऑफिस पर औसत थी।
उनकी 2017 की आने वाली फिल्म विनाधी की ओकांते जिंदगी को मिश्रित समीक्षा मिली। 2018 में उन्होंने त्रिनाधा राव नकीना के द्वारा निर्देशित रोमांटिक कॉमेडी हेलो गुरु माँ कोसमे में अभिनय किया। 2019 में उन्होंने एक्शन थ्रिलर आसमार्ट शंकर के लिए निर्देशन पुरी जगन्नाथ के साथ सहयोग किया। कई असफलताओं के बाद पोथिनेनी के लिए यह फिल्म व्यावसायिक के रूप से सफल है। इसने 90 करोड़ से अधिक की कमाई की, जो उनकी करियर की सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्म थी। उनकी 2021 की फिल्म रेड थी, जहां उन्होंने दोहरी भूमिका निभाई थी। यह तमिल फिल्म थंडम 2018 की रीमेक है। 2022 में उन्होंने लिंगुसामी के द्वारा निर्देशित द वॉरियर में अभिनय किया। वहां उन्होंने एक पुलिस अधिकारी की भूमिका निभाई। फिल्म को आलोचकों से नकारात्मक समीक्षा मिली और यह बड़ी व्यावसायिक की विफलता थी। पोथिनेनी को बोयापति श्रीनू की स्कंद में अभिनय के लिए अनुबंधित किया गया कि यह उनकी पहली अखिल भारतीय फिल्म होगी। पोथिनेनी कई बार हैदराबाद टाइम्स के सौंदर्य की वांछनीय पुरुषों को सूची में शामिल किया गया। यह 2017 में ग्यारहवें, 2018 में ग्यारहवें, 2019 में तीसरे और 2020 में दूसरे स्थान पर रहे। पोथिनेनी ने अपना ही पहला ब्रांड समर्थन जॉन अब्राहम के साथ गार्नियर के लिए किया गया था। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज की इस video में हम बात करने वाले हैं साउथ की सुपरस्टार ram pothineni की करियर की सबसे बड़ी मूवी जिसका नाम है स्कंद। तो दोस्तों अगर आप भी ram pothineni की फ़ैन हो और अगर आप स्कंद मूवी को देखना चाहते हो और साथ ही साथ इस मूवी को budget and box office collection को जानना चाहते हो तो इस video में अंत तक जरूर बने रहिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना नाम भी ना भूलिएगा। स्कंद द अटैकर अनुवादित Hindu god of war son of lord Shiva एक 2023 की भारतीय तेलुगु भाषा की एक्शन फिल्म है जो बोयापति श्रीनू के द्वारा लिखित और निर्देशित है और इसमें ही दोनों की श्रेणी की और भाषा की एक्शन फिल्म है जो बोयापति श्रीनू के द्वारा लिखित और निर्देशित अजो स्टूडियोज के सहयोग से श्रीनिवास की सिल्वर स्क्रीन के तहत श्रीनिवास की चित्तूरी के द्वारा निर्मित है। फिल्म में ram pothineni दोहरी भूमिकाओं में है, Sreeleela साई मंजरेकर और प्रिंस की सेसिल है।
फिल्म की आधिकारिक की घोषणा फरवरी 2022 में अस्थायी की शीर्षक बोयपति रापो के तहत की गई थी, जबकि आधिकारिक का शीर्षक सकन की घोषणा जुलाई 2023 में की गई थी। मुख्य फोटोग्राफी अक्टूबर 2022 में शुरू हुई और अगस्त 2023 में समाप्त हुई। संगीत थमन एस के द्वारा रचित है, जबकि छायांकन और संपादन क्रमशः संतोष डेडेक और तमी राजू की द्वारा संभाला जाता है। सकन को 28 सितंबर 2023 को रिलीज किया गया था और इसे आलोचकों से मिश्रित से नकारात्मक की समीक्षा मिली। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री रायुडू की बेटी की शादी होने वाली है और तेलंगाना के मुख्यमंत्री रंजीत रेड्डी का बेटा जो मेहमान के रूप में विवाह स्थल पर पहुंचा, सभी को आश्चर्यचकित करते हुए विवाह स्थल से भाग गया। इससे दोनों मुख्यमंत्री नाराज हो जाती है और एक दूसरे को चुनौती देती है कि घटना से क्रोधित रायडू ने बदला लेने के लिए संजीत की रंजीत रेड्डी की बेटे को मारने के लिए एक हत्यारे को काम पर लगाया। इस बीच बिना नाम वाला एक नायक रायडू को बेटी और रंजीत रेड्डी की बेटी बिना नाम वाली महिला नायक जो उसकी सहपाठी भी होती है का अपहरण कर लेता है। यह अपहरण काउन ग्रुप कंपनी के सीईओ रुद्रा क्रांति रामकृष्ण राजू से जुड़ा है, जो अपनी मौत की सजा का इंतजार कर रहे हैं और रंजीत रेड्डी और रायडू दोनों ने अपनी अवैध धन को वैध बनाने से इनकार करने के कारण उन्हें गलत तरीके से जेल में डाल दिया। यह पता चला है कि रामकृष्ण राजू वास्तव में नायक के पिता मणिक्रांत राजू की सबसे अच्छे दोस्त है। नायक रामकृष्ण राजू की बेगुनाही को सबूत की साबित करना चाहता है, क्योंकि उसे अपनी बेटी की रुद्रागंती प्रणीता को किसी भी नुकसान से बचाने के लिए दोष लेने के लिए मजबूर किया गया था, क्योंकि उसे रंजीत और रायडू ने बंदी बना लिया था। कोई विकल्प नहीं होने पर रंजीत और रायडू ने रामकृष्णा राजू को जेल से छुड़ा लिया और जिसके बाद दोनों नायक और उसके परिवार पर हमला किया, जहां नायक की हमशक्ल ने उन्हें बचा लिया। आखिरकार रंजीत और रायडू ने मीडिया के सामने अपने अपराध कबूल कर लिया, जहां उन्हें पता चला कि जिसने नायक और उसके परिवार को बचाया वह वास्तव में मेरको का एक ही मुख्य खात की हत्यारे हैं और रामकृष्ण राजू की बेटी की प्रीणित का प्रेम भी है। 18 फरवरी 2022 को श्रीनिवास सिल्वर स्क्रीन ने अपनी अगली फिल्म की घोषणा की, जो बोयापति त्रिनु के द्वारा निर्देशित है और इसमें ram pothineni मुख्य भूमिका में होंगे।
इसे अस्थायी के तौर पर बोयापति रापू नाम दिया गया था। एक जून 2022 को हैदराबाद में एक मुहूर्तम पूजा आयोजित की गई थी। पाँच अक्टूबर 2022 को Sreeleela को पहली बार ram pothineni के साथ मुख्य महिला भूमिका निभाने की घोषणा की गई थी। तीन जुलाई 2023 को एक झलक जारी की गई, जिसमें सकन शीर्षक का पता चला। मुख्य फोटोग्राफी 6 अक्टूबर 2022 को हैदराबाद की रामोजी फिल्म सिटी में पहले शेड्यूल के साथ शुरू हुई। दूसरा शेड्यूल नवंबर में शुरू हुआ और इसमें एक एक्शन सीक्वेंस शामिल था। तीसरा शेड्यूल जनवरी 2023 में शुरू हुआ। शेड्यूल में पोथिनेनी और Sreeleela का एक ही दृश्यों में शामिल था। साउंड की और बैकग्राउंड की बैकग्राउंड स्कोर एस की थमन की द्वारा तैयार किया गया, जो कांदीरेंगा और मसाला 2013 और पडंगा चेस्को के बाद पोथिनेनी के साथ अपने चौथे सहयोग में है। सरे नेडू 2016 और अखंड 2021 के बाद बोयापति तीनों के साथ तीसरा सहयोग। पहला एल्कन की नी चुट्टू चुट्टू तीन अगस्त 2023 को जारी किया गया था। दूसरा एकल शीर्षक गंधरमबाई अठारह अगस्त 2023 को जारी किया गया था। तीसरा एकल शीर्षक दुमरे दुम्मा तीस अगस्त 2023 को जारी किया गया था। चौथा एकल शीर्षक कलट मामा अठारह सितंबर 2023 को जारी किया गया था और सकन को पहले ही 20 अक्टूबर 2023 को हिंदी, तमिल, कन्नड़ और मलयालम भाषाओं की डब संस्करणों के साथ तेलुगु में रिलीज किया जाना था, लेकिन इसे 28 सितंबर 2023 तक बढ़ा दिया गया। सकन को आलोचकों से मिश्रित की समीक्षा मिली। सकारात्मक नकारात्मक की समीक्षा मिली, जिन्होंने पोथिनेनी की प्रदर्शन और एक्शन दृश्यों की प्रशंसा की, जबकि इसकी कहानी और पटकथा की आलोचना की। एक से तेईस तेलुगु ने पैंतीस स्टार दिए और लिखा, सकन एक समूही की प्रदर्शन, ऊर्जावान एक्शन दृश्यों और देखने के लायक की नृत्य प्रस्तुत करती है, जबकि प्रशंसक और जनता इस हाई वोल्टेज मनोरंजन फिल्म का आनंद लेंगे। फिल्म की सरल की फिल्म की सरल कहानी है कि कार्तिकेय की एक्शन दृश्य और सुसत की दूसरा भाग दूसरे को पसंद नहीं आएगा। यदि आप इन पहलुओं से सहमत हुए तो आप इस सप्ताह के अंत में यह फिल्म देख सकती है। टाइम्स ऑफ इंडिया की निशिता नयापति ने 25 स्टार दिए और लिखा, सकन ऐसी फिल्म नहीं है जिसे आप तक की उम्मीद करते हैं, लेकिन जब इसमें केवल राम और कुछ एक्शन सीक्वेंस होते हैं तो मनोरंजन के लिए बहुत कुछ नहीं बचता है। द साउथ फर्स्ट की प्रकाश पचेती ने पंद्रह पाँच स्टार दिए और लिखा, सकन बोयापति त्रेनू की एक नियमित नियमित और।
फार्मूला बन कथा है। यह एक तर्कहीन कहानी और बेतुकी कॉमेडी के साथ बड़े पैमाने पर दर्शकों में अर्थहीन अफीम पैदा करता है, यहाँ तक कि मौज मस्ती के दिन को भी खराब कर सकता है। गणेश विसर्जन ओटीटी प्ले की त्रिवर्षन की नादाधुर ने पंद्रह स्टार दिए और लिखा, सकन एक ऐसी फिल्म है जो बोयापति की पिछली फिल्म विनय विधेय राम को भी असीम के रूप से बेहतर बनाएगा। यहाँ कहने के लिए बहुत कुछ नहीं है, यह सिर्फ एक काम की एक बुरा दिन है। फिल्म निर्माता के लिए Ram Pothineni की पटकथा चयन संबंधी समस्या जारी रही है और संगीतकार की थमन जो कि एक्शन मनोरंजन की शौकीन है, बड़े अंतर से चूक गए। अभिलाषा की चेरुकुरी की सिनेमा एक्सप्रेस ने पंद्रह स्टार दिए और लिखा, सकन शायद ताबूत में आखिरी कील है, हो सकता है जो कि बोयापति फार्मूला है। द हिंदू की संगीत देवी डंडू ने फिल्म की आलोचना की और लिखा, कहानी कहने की चरित्र चित्रण, संगीत या एक्शन कोरियोग्राफी में कोई नवीनता नहीं होने के कारण सकन फूला हुआ है। यह उच्च की डेसिबल समूह की उत्सव के उत्सव में इतना निरंतर है कि आप अपना शोर बनाए रखना चाह सकते हैं। ईयरफोन रश करना आसान है। अंत में जब हमें पता चलता है कि दूसरा भाग होने वाला है तो यह एक खतरे की तरह लगता है। डेक्कन क्रॉनिकल की बीपीएस की प्रकाश ने चरित्र चित्रण और पटकथा लेखन की आलोचना की, जबकि इसे नासमझी प्रून की रक्त रंजित एक्शन गया करार दिया। फिल्म का अंतिम दृश्य एक टैगलाइन अनफोल्ड इन सकन के साथ प्रदर्शित होता है, जो कि अगली कड़ी की ओर से इशारा करता है। और Ram Pothineni की एक ही दोनों की और अपने प्रदान के बाद उन्होंने वैशाखी की और आलोचनात्मक की सफलता रेडी 2008 में अभिनय किया। इसके बाद कंडीरिंगा की 2011 की सफलता से पहले वैशाखी की असफलताओं की एक श्रृंखला की रही। पोथिनेनी की अन्य उल्लेखनीय की कार्यों में पंडंगा चिस्को और Ram Pothineni का जन्म 15 मई उन्नीस सौ अट्ठासी को हैदराबाद में मुरली पोथिनेनी के घर हुआ था। वह तेलुगु फिल्म निर्माता त्रिवंती रवि किशोर की भतीजे, अभिनेता सरवान उनकी चचेरे भाई है। उनका परिवार विजयवाड़ा, आंध्र प्रदेश का रहने वाला है। पोथिनेनी की पहली बार तमिल भाषा की लघु फिल्म आदियालम 2002 में दिखाई दी, जहां उन्होंने 18 वर्षीय एक ड्रग एडिक्ट की भूमिका निभाई। इसके बाद उन्होंने 2006 में देवदासु के साथ थिएटर में अपनी शुरुआत की। उनकी दूसरी फिल्म ईशा सहानी के साथ जगदम सुकुमार की द्वारा निर्देशित थी। इसके बाद वह त्रीनू वैतला की द्वारा निर्देशित जेनेलिया डिसूजा के साथ रेडी में दिखाई दिए, जो व्यावसायिक के रूप से सफल रही।
सफल रही। 2009 में उनकी दो रिलीज मस्का और गणेश जस्ट गणेश 2010 में पोथिनेनी की केवल एक रिलीज थी राम कृष्णा कृष्णा दिल राजू की द्वारा निर्मित और त्रिवास की द्वारा निर्देशित पोथिनेनी की अगली फिल्म कंदीरेंगा 2011 थी। बाद में उन्होंने एडू कांटे की प्रेमता में अभिनय किया। 2012 की तमन्ना के साथ करुणाकरण की द्वारा निर्देशित और त्रवांती रवि किशोर की द्वारा निर्मित। 2013 में पोथिनेनी भास्कर की द्वारा निर्देशित और बी वी एस एन प्रसाद की द्वारा निर्मित कृति खरबंदा के साथ ओंगोल की गीता में दिखाई। उसी वर्ष उन्होंने एक्शन कॉमेडी मसाला में वेंकटेश के साथ सह अभिनय किया, जो हिंदी फिल्म बोल बच्चन की रीमेक थी, जिसका निर्देशन की विजय भास्कर ने किया था और त्रिवंथी रवि किशोर की संयुक्त रूप से निर्मित थी ड्यूस से बाबू। 2015 में पोथिनेनी ने दो फिल्मों में पडंगा चिस्को और शिवा में अभिनय किया, जबकि गोपीचंद मालिनी के द्वारा निर्देशित पडंगा चिस्को एक की व्यवसायिक की सफलता थी। शिवम अपने करियर की सबसे बड़ी विफलताओं में से एक के रूप में समाप्त हुआ। 2016 में उनकी दो रिलीज हुई, दोनों उनकी अपनी प्रोडक्शन हाउस त्रिवंती मूवीज के द्वारा निर्मित नैनो शैलजा, जो एक व्यवसायिक की सफलता थी, और संतोष श्रीनिवास के द्वारा निर्देशित हाइपर, जो बॉक्स ऑफिस पर औसत थी। उनकी 2017 की आने वाली फिल्म विनाधी की ओकांते जिंदगी को मिश्रित समीक्षा मिली। 2018 में उन्होंने त्रिनाधा राव नकीना के द्वारा निर्देशित रोमांटिक कॉमेडी हेले गुरु माँ कोसमे में अभिनय किया। 2019 में उन्होंने एक्शन थ्रिलर आसमार्ट शंकर के लिए निर्देशन पुरी जगन्नाथ के साथ सहयोग किया। कई असफलताओं के बाद पोथिनेनी के लिए यह फिल्म व्यावसायिक के रूप से सफल है। इसने नब्बे करोड़ से अधिक की कमाई की, जो उनकी करियर की सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्म थी। उनकी 2021 की फिल्म रेड थी, जहां उन्होंने दोहरी भूमिका निभाई थी। यह तमिल फिल्म थंडम 2018 की रीमेक है। 2022 में उन्होंने लिंगुसामी के द्वारा निर्देशित द वॉरियर में अभिनय किया। वहां उन्होंने एक पुलिस अधिकारी की भूमिका निभाई। फिल्म को आलोचकों से नकारात्मक समीक्षा मिली और यह बड़ी व्यवसायिक की विफलता थी। पोथिनेनी को बोयापति श्रीनू की सकन में अभिनय के लिए अनुबंधित किया गया कि यह उनकी पहली अखिल भारतीय फिल्म होगी।
Pothineni कई बार हैदराबाद टाइम्स के सौंदर्य की वांछनीय पुरुषों को सूची में शामिल किया गया। यह 2017 में ग्यारहवें, 2018 में ग्यारहवें, 2019 में तीसरे और 2020 में दूसरे स्थान पर रहे। पोथिनेनी ने अपना ही पहला ब्रांड समर्थन जॉन अब्राहम के साथ गार्नियर के लिए किया गया था। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज की इस video में हम बात करने वाले हैं साउथ की सुपरस्टार ram pothineni की करियर की सबसे बड़ी मूवी जिसका नाम है स्कंद। तो दोस्तों अगर आप भी ram pothineni की फ़ैन हो और अगर आप स्कंद मूवी को देखना चाहते हो और साथ ही साथ इस मूवी को budget and box office collection को जानना चाहते हो तो इस video में अंत तक जरूर बने रहिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना नाम भी ना भूलिएगा। स्कंद द अटैकर अनुवादित Hindu god of war son of lord Shiva एक दो हज़ार तेईस की भारतीय तेलुगु भाषा की एक्शन फिल्म है जो बोयापति श्रीनू के द्वारा लिखित और निर्देशित है और इसमें ही दोनों की श्रेणी की और भाषा की एक्शन फिल्म है जो बोयापति श्रीनू के द्वारा लिखित और निर्देशित अज्जू स्टूडियोज के सहयोग से श्रीनिवास की सिल्वर स्क्रीन के तहत श्रीनिवास की चित्तूरी के द्वारा निर्मित है। फिल्म में ram pothineni दोहरी भूमिकाओं में है, Sreeleela साई मंजरेकर और प्रिंस की सेसिल है। फिल्म की आधिकारिक की घोषणा फरवरी 2022 में अस्थायी की शीर्षक बोयपति रापो के तहत की गई थी, जबकि आधिकारिक का शीर्षक स्कंद की घोषणा जुलाई 2023 में की गई थी। मुख्य फोटोग्राफी अक्टूबर 2022 में शुरू हुई और अगस्त 2023 में समाप्त हुई। संगीत थमन एस के द्वारा रचित है, जबकि छायांकन और संपादन क्रमशः संतोष डेडेक और तमी राजू की द्वारा संभाला जाता है। स्कंद को 28 सितंबर 2023 को रिलीज किया गया था और इसे आलोचकों से मिश्रित से नकारात्मक की समीक्षा मिली। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री रायुडू की बेटी की शादी होने वाली है और तेलंगाना के मुख्यमंत्री रंजीत रेड्डी का बेटा जो मेहमान के रूप में विवाह स्थल पर पहुंचा, सभी को आश्चर्यचकित करते हुए विवाह स्थल से भाग गया। इससे दोनों मुख्यमंत्री नाराज हो जाती है और एक दूसरे को चुनौती देती है कि घटना से क्रोधित रायडू ने बदला लेने के लिए संजीत की रंजीत रेड्डी की बेटे को मारने के लिए एक हत्यारे को काम पर लगाया। इस बीच बिना नाम वाला एक नायक रायडू को बेटी और रंजीत रेड्डी की बेटी बिना नाम वाली महिला नायक जो उसकी सहपाठी भी होती है का अपहरण कर लेता है। यह अपहरण काउन ग्रुप कंपनी के सीईओ रुद्रा क्रांति रामकृष्ण राजू से जुड़ा है, जो अपनी मौत की सजा का इंतजार कर रहे हैं और रंजीत रेड्डी और रायडू दोनों ने अपने आवेदन को वैध बनाने से इनकार करने के कारण उन्हें गलत तरीके से जेल में डाल दिया। यह पता चला है कि रामकृष्ण राजू वास्तव में नायक के पिता मणिक्रांत राजू की सबसे अच्छे दोस्त है। नायक रामकृष्ण राजू की बेगुनाही को सबूत की साबित करना चाहता है, क्योंकि उसे अपनी बेटी की रुद्रागंती प्रणीता को किसी भी नुकसान से बचाने के लिए दोष लेने के लिए मजबूर किया गया था, क्योंकि उसे रंजीत और रायडू ने बंदी बना लिया था। कोई विकल्प नहीं होने पर रंजीत और रायडू ने रामकृष्णा राजू को जेल से छुड़ा लिया और जिसके बाद दोनों नायक और उसके परिवार पर हमला किया, जहां नायक की हमशक्ल ने उन्हें बचा लिया। आखिरकार रंजीत और रायडू ने मीडिया के सामने अपने अपराध कबूल कर लिया, जहां उन्हें पता चला कि जिसने नायक और उसके परिवार को बचाया वह वास्तव में मेरको का एक ही मुख्य खात की हत्यारे हैं और रामकृष्ण राजू की बेटी की प्रीणित का प्रेम भी है। 18 फरवरी 2022 को श्रीनिवास सिल्वर स्क्रीन ने अपनी अगली फिल्म की घोषणा की, जो बोयापति त्रिनु के द्वारा निर्देशित है और इसमें ram pothineni मुख्य भूमिका में होंगे। इसे अस्थायी के तौर पर बोयापति रापो नाम दिया गया था। 1 जून 2022 को हैदराबाद में एक मुहूर्तम पूजा आयोजित की गई थी। 5 अक्टूबर 2022 को Sreeleela को पहली बार ram pothineni के साथ मुख्य महिला भूमिका निभाने की घोषणा की गई थी। 3 जुलाई 2023 को एक झलक जारी की गई, जिसमें सकन शीर्षक का पता चला। मुख्य फोटोग्राफी 6 अक्टूबर 2022 को हैदराबाद की रामोजी फिल्म सिटी में पहले शेड्यूल के साथ शुरू हुई। दूसरा शेड्यूल नवंबर में शुरू हुआ और इसमें एक एक्शन सीक्वेंस शामिल था। तीसरा शेड्यूल जनवरी 2023 में शुरू हुआ। शेड्यूल में पोथिनेनी और Sreeleela का एक ही दोषियों में शामिल था। साउंड की और बैकग्राउंड की बैकग्राउंड स्कोर एस की थमन की द्वारा तैयार किया गया, जो कांदीरेंगा और मसाला 2013 और पडंगा चेस्को के बाद पोथिनेनी के साथ अपने चौथे सहयोग में है। सरे नेडू 2016 और अखंड 2021 के बाद बोयापति त्रिनु के साथ तीसरा सहयोग। पहला एल्कन की नी चुट्टू चुट्टू 3 अगस्त 2023 को जारी किया गया था। दूसरा एक गंधरमबाई 18 अगस्त 2023 को जारी किया गया था। तीसरा एकल शीर्षक दुमरे दुम्मा 30 अगस्त 2023 को जारी किया गया था। चौथा एकल शीर्षक कलट मामा 18 सितंबर 2023 को जारी किया गया था और सकन को पहले ही 20 अक्टूबर 2023 को हिंदी, तमिल, कन्नड़ और मलयालम भाषाओं की डब संस्करणों के साथ तेलुगु में रिलीज किया जाना था, लेकिन इसे 28 सितंबर 2023 तक बढ़ा दिया गया। सकन को आलोचकों से मिश्रित की समीक्षा मिली। सकारात्मक नकारात्मक की समीक्षा मिली, जिन्होंने पोथिनेनी की प्रदर्शन और एक्शन दृश्यों की प्रशंसा की, जबकि इसकी कहानी और पटकथा की आलोचना की। एक से तेईस तेलुगु ने पैंतीस स्टार दिए और लिखा, सकन एक सामूहिक की प्रदर्शन, ऊर्जावान एक्शन दृश्यों और देखने के लायक की नृत्य प्रस्तुत करती है, जबकि प्रशंसक और जनता इस हाई वोल्टेज मनोरंजन फिल्म का आनंद लेंगे। फिल्म की सरल की फिल्म की सरल कहानी है कि कार्तिकेय की एक्शन दृश्य और सुसत की दूसरा भाग दूसरे को पसंद नहीं आएगा। यदि आप इन पहलुओं से सहमत हुए तो आप इस सप्ताह के अंत में यह फिल्म देख सकती है। टाइम्स ऑफ इंडिया की निशिता नयापति ने 25 स्टार दी और लिखा, सकन ऐसी फिल्म नहीं है जिसे आप तक की उम्मीद करते हैं, लेकिन जब इसमें केवल राम और कुछ एक्शन सीक्वेंस होते हैं तो मनोरंजन के लिए बहुत कुछ नहीं बचता है। द साउथ फर्स्ट की प्रकाश पचेती ने पंद्रह पाँच स्टार दिए और लिखा, सकन बोयापति त्रेनू की एक नियमित नियमित और फार्मूला बन कथा है। यह एक तर्कहीन कहानी और बेतुकी कॉमेडी के साथ बड़े पैमाने पर दर्शकों में अर्थहीन अफीम पैदा करता है, यहाँ तक कि मौज मस्ती के दिन को भी खराब कर सकता है। गणेश विसर्जन ओटीटी प्ले की त्रिवर्षन की नादा धूर ने पंद्रह स्टार दिए और लिखा, सगन एक ऐसी फिल्म है जो बोयापति की पिछली फिल्म विनय विद्या राम को भी असीम के रूप से बेहतर बनाएगा। यह कहने के लिए बहुत कुछ नहीं है, यह सिर्फ एक काम की एक बुरा दिन है। फिल्म निर्माता के लिए ram pothineni की पटकथा चयन संबंधी समस्या जारी रही है और संगीतकार की थमन जो कि एक्शन मनोरंजन की शौकीन है, बड़े अंतर से चूक गए। अभिलाषा की चेरुकुरी की सिनेमा एक्सप्रेस ने पंद्रह स्टार दिए और लिखा, सकन शायद ताबूत में आखिरी कील है, हो सकता है जो कि बोयापति फार्मूला है। द हिंदू की संगीत देवी डंडू ने फिल्म की आलोचना की और लिखा, कहानी कहने की चरित्र चित्रण, संगीत या एक्शन कोरियोग्राफी में कोई नवीनता नहीं होने के कारण सकन फूला हुआ है। यह उच्च की डेसिबल समूह की उत्सव के उत्सव में इतना निरंतर है कि आप अपना शोर बनाए रखना चाह सकते हैं, ईयरफ़ोन रश करना आसान है। अंत में जब हमें पता चलता है कि दूसरा भाग होने वाला है तो यह एक खतरे की तरह लगता है। डेक्कन क्रॉनिकल की बीपीएस की प्रकाश ने चरित्र चित्रण और पटकथा लेखन की आलोचना की, जबकि इसे नासमझीपूर्ण की रक्तरंजित एक्शन गायक करार दिया। फिल्म का अंतिम दृश्य एक टैगलाइन अनफोल्ड इन सकन के साथ प्रदर्शित होता है जो कि अगली कड़ी की ओर से इशारा करता है। और Ram Pothineni की एक ही दोनों की और अपने प्रदान के बाद उन्होंने वैशाखी की और आलोचनात्मक की सफलता रेडी 2008 में अभिनय किया। इसके बाद कंदीरेंगा की 2011 की सफलता से पहले वैशाखी की असफलताओं की एक श्रृंखला की गई। पोथिनेनी की अन्य उल्लेखनीय की कार्यों में पंडंगा चिस्को और Ram Pothineni का जन्म 15 मई उन्नीस सौ अट्ठासी को हैदराबाद में मुरली पोथिनेनी के घर हुआ था। वह तेलुगु फिल्म निर्माता त्रिवंती रवि किशोर की भतीजे अभिनेता सरवान उनकी चचेरे भाई है। उनका परिवार विजयवाड़ा, आंध्र प्रदेश का रहने वाला है। पोथिनेनी की पहली बार तमिल भाषा की लघु फिल्म आदियालम 2002 में दिखाई दी, जहां उन्होंने 18 वर्षीय एक ड्रग एडिक्ट की भूमिका निभाई। इसके बाद उन्होंने 2006 में देवदासु के साथ थिएटर में अपनी शुरुआत की। उनकी दूसरी फिल्म ईशा सहानी के साथ जगदम सुकुमार की द्वारा निर्देशित थी। इसके बाद वह त्रीनु वैतला की द्वारा निर्देशित जेनेलिया डिसूजा के साथ रेडी में दिखाई दिए, जो व्यावसायिक के रूप से सफल रही। सफल रही। 2009 में उनकी दो रिलीज मस्का और गणेश जस्ट गणेश 2010 में पोथिनेनी की केवल एक रिलीज थी राम कृष्णा कृष्णा दिल राजू की द्वारा निर्मित और त्रिवास की द्वारा निर्देशित पोथिनेनी की अगली फिल्म कंदीरेंगा 2011 थी। बाद में उन्होंने एडू कांटे की प्रेमता में अभिनय किया। 2012 की तमन्ना के साथ करुणाकरण की द्वारा निर्देशित और त्रिवांती रवि किशोर की द्वारा निर्मित। 2013 में पोथिनेनी भास्कर की द्वारा निर्देशित और बी वी एस एन प्रसाद की द्वारा निर्मित कृति खरबंदा के साथ ओंगोल की गीता में दिखाई। उसी वर्ष उन्होंने एक्शन कॉमेडी मसाला में वेंकटेश के साथ सह अभिनय किया, जो हिंदी फिल्म बोल बच्चन की रीमेक थी, जिसका निर्देशन की विजय भास्कर ने किया था और त्रिवंती रवि किशोर की संयुक्त रूप से निर्मित थी। ड्यूस से बाबू।
2015 में पोथिनेनी ने दो फिल्मों में पडंगा चिस्को और शिवा में अभिनय किया, जबकि गोपीचंद मालिनी के द्वारा निर्देशित पडंगा चिस्को एक की व्यावसायिक सफलता थी। शिवम अपने करियर की सबसे बड़ी विफलताओं में से एक के रूप में समाप्त हुआ। 2016 में उनकी दो रिलीज हुई, दोनों उनकी अपनी प्रोडक्शन हाउस त्रित्रवंती मूवीज के द्वारा निर्मित नैनो शैलजा जो एक व्यावसायिक सफलता थी और संतोष श्रीनिवास के द्वारा निर्देशित हाइपर जो बॉक्स ऑफिस पर औसत थी। उनकी 2017 की आने वाली फिल्म विनाधी की ओकांते जिंदगी को मिश्रित समीक्षा मिली। 2018 में उन्होंने त्रिनाधा राव नकीना के द्वारा निर्देशित रोमांटिक कॉमेडी हेले गुरु माँ कोसमे में अभिनय किया। 2019 में उन्होंने एक्शन थ्रिलर आसमार्ट शंकर के लिए निर्देशन पुरी जगन्नाथ के साथ सहयोग किया। कई असफलताओं के बाद पोथिनेनी के लिए यह फिल्म व्यावसायिक के रूप से सफल है। इसने 90 करोड़ से अधिक की कमाई की, जो उनकी करियर की सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्म थी। उनकी 2021 की फिल्म रेड थी, जहां उन्होंने दोहरी भूमिका निभाई थी। यह तमिल फिल्म थंडम 2018 की रीमेक है। 2022 में उन्होंने लिंगुसामी के द्वारा निर्देशित द वॉरियर में अभिनय किया। वहां उन्होंने एक पुलिस अधिकारी की भूमिका निभाई। फिल्म को आलोचकों से नकारात्मक समीक्षा मिली और यह बड़ी व्यावसायिक की विफलता थी। पोथिनेनी को बोयापति श्रीनू की सकन में अभिनय के लिए अनुबंधित किया गया कि यह उनकी पहली अखिल भारतीय फिल्म होगी। पोथिनेनी कई बार हैदराबाद टाइम्स के सौंदर्य की वांछनीय पुरुषों को सूची में शामिल किया गया। यह 2017 में ग्यारहवें, 2018 में ग्यारहवें, 2019 में तीसरे और 2020 में दूसरे स्थान पर रहे। पोथिनेनी ने अपना ही पहला ब्रांड समर्थन जॉन अब्राहम के साथ गार्नियर के लिए किया गया था। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज की इस video में हम बात करने वाले हैं साउथ की सुपरस्टार ram pothineni की करियर की सबसे बड़ी मूवी जिसका नाम है सकन। तो दोस्तों अगर आप भी ram pothineni की फ़ैन हो और अगर आप सकंत मूवी को देखना चाहते हो और साथ ही साथ इस मूवी को budget and box office collection को जानना चाहते हो तो इस video में अंत तक जरूर बने रहिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना नाम भी ना भूलिएगा। स्कंद द अटैकर अनुवादित Hindu god of war son of lord Shiva एक 2023 की भारतीय तेलुगु भाषा की एक्शन फिल्म है जो बोयापति श्रीनू के द्वारा लिखित और निर्देशित है और इसमें ही दोनों की श्रेणी की और भाषा की एक्शन फिल्म है जो बोयापति श्रीनू के द्वारा लिखित और निर्देशित अजो स्टूडियोज के सहयोग से श्रीनिवास की सिल्वर स्क्रीन के तहत श्रीनिवास की चित्तूरी के द्वारा निर्मित है। फिल्म में ram pothineni दोहरी भूमिकाओं में है, Sreeleela साई मंजरेकर और प्रिंस की सेसिल है। फिल्म की आधिकारिक की घोषणा फरवरी 2022 में अस्थायी की शीर्षक बोयपति रापो के तहत की गई थी, जबकि आधिकारिक का शीर्षक सकन की घोषणा जुलाई 2023 में की गई थी। मुख्य फोटोग्राफी अक्टूबर 2022 में शुरू हुई और अगस्त 2023 में समाप्त हुई। संगीत थमन एस के द्वारा रचित है, जबकि छायांकन और संपादन क्रमशः संतोष डेडेक और तमी राजू की द्वारा संभाला जाता है। सकन को 28 सितंबर 2023 को रिलीज किया गया था और इसे आलोचकों से मिश्रित से नकारात्मक की समीक्षा मिली। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री रायुडू की बेटी की शादी होने वाली है और तेलंगाना के मुख्यमंत्री रंजीत रेड्डी का बेटा जो मेहमान के रूप में विवाह स्थल पर पहुंचा, सभी को आश्चर्यचकित करते हुए विवाह स्थल से भाग गया। इससे दोनों मुख्यमंत्री नाराज हो जाती है और एक दूसरे को चुनौती देती है कि घटना से क्रोधित रायडू ने बदला लेने के लिए संजीत की रंजीत रेड्डी की बेटे को मारने के लिए एक हत्यारे को काम पर लगाया। इस बीच बिना नाम वाला एक नायक रायडू को बेटी और रंजीत रेड्डी की बेटी बिना नाम वाली महिला नायक जो उसकी सहपाठी भी होती है का अपहरण कर लेता है। यह अपहरण काउन ग्रुप कंपनी के सीईओ रुद्रा क्रांति रामकृष्ण राजू से जुड़ा है, जो अपनी मौत की सजा का इंतजार कर रहे हैं और रंजीत रेड्डी और रायडू दोनों ने अपने आवेदन को वैध बनाने से इनकार करने के कारण उन्हें गलत तरीके से जेल में डाल दिया। यह पता चला है कि रामकृष्ण राजू वास्तव में नायक के पिता मणिक्रांत राजू की सबसे अच्छे दोस्त है। नायक रामकृष्ण राजू की बेगुनाही को सबूत की साबित करना चाहता है, क्योंकि उसे अपनी बेटी की रुद्रागंती परिणीता को किसी भी नुकसान से बचाने के लिए दोष लेने के लिए मजबूर किया गया था, क्योंकि उसे रंजीत और रायडू ने बंदी बना लिया था। कोई विकल्प नहीं होने पर रंजीत और रायडू ने रामकृष्णा राजू को जेल से छुड़ा लिया और जिसके बाद दोनों नायक और उसके परिवार पर हमला किया, जहां नायक की हमशक्ल ने उन्हें बचा लिया। आखिरकार रंजीत और रायडू ने मीडिया के सामने अपने अपराध कबूल कर लिया, जहां उन्हें पता चला कि जिसने नायक और उसके परिवार को बचाया वह वास्तव में मेरको का एक ही मुख्य खात की हत्यारे हैं और रामकृष्ण राजू की बेटी की प्रीनीत का प्रेम भी है। 18 फरवरी 2022 को श्रीनिवास सिल्वर स्क्रीन ने अपनी अगली फिल्म की घोषणा की, जो बोयापति श्रीनू के द्वारा निर्देशित है और इसमें ram pothineni मुख्य भूमिका में होंगे। इसे अस्थायी के तौर पर बोयापति रापो नाम दिया गया था। 1 जून 2022 को हैदराबाद में एक मुहूर्तम पूजा आयोजित की गई थी। 5 अक्टूबर 2022 को Sreeleela को पहली बार ram pothineni के साथ मुख्य महिला भूमिका निभाने की घोषणा की गई थी। 3 जुलाई 2023 को एक झलक जारी की गई, जिसमें सकन शीर्षक का पता चला। मुख्य फोटोग्राफी 6 अक्टूबर 2022 को हैदराबाद की रामोजी फिल्म सिटी में पहले शेड्यूल के साथ शुरू हुई। दूसरा शेड्यूल नवंबर में शुरू हुआ और इसमें एक एक्शन सीक्वेंस शामिल था। तीसरा शेड्यूल जनवरी 2023 में शुरू हुआ। शेड्यूल में पोथिनेनी और Sreeleela का एक ही दृश्यों में शामिल था। साउंड की और बैकग्राउंड की बैकग्राउंड स्कोर एस की थमन की द्वारा तैयार किया गया, जो कांदीरेंगा और मसाला 2013 और पडंगा चेस्को के बाद पोथिनेनी के साथ अपने चौथे सहयोग में है। सरे नेडू 2016 और अखंड 2021 के बाद बोयापति श्रीनू के साथ तीसरा सहयोग। पहला एल्कन की नी चुट्टू चुट्टू 3 अगस्त 2023 को जारी किया गया था। दूसरा एकल शीर्षक गंधरमबाई 18 अगस्त 2023 को जारी किया गया था। तीसरा एकल शीर्षक दुमरे दुम्मा 30 अगस्त 2023 को जारी किया गया था। चौथा एकल शीर्षक कलट मामा 18 सितंबर 2023 को जारी किया गया था। और सकन को पहले ही 20 अक्टूबर 2023 को हिंदी, तमिल, कन्नड़ और मलयालम भाषाओं की डब संस्करणों के साथ तेलुगु में रिलीज किया जाना था, लेकिन इसे 28 सितंबर 2023 तक बढ़ा दिया गया। सकन को आलोचकों से मिश्रित की समीक्षा मिली। सकारात्मक नकारात्मक की समीक्षा मिली, जिन्होंने पोथिनेनी के प्रदर्शन और एक्शन दृश्यों की प्रशंसा की, जबकि इसकी कहानी और पटकथा की आलोचना की। एक से तेईस तेलुगु ने 35 स्टार दिए और लिखा, सकन एक सामूहिक की प्रदर्शन, ऊर्जावान एक्शन दृश्यों और देखने के लायक की नृत्य प्रस्तुत करती है, जबकि प्रशंसक और जनता इस हाई वोल्टेज मनोरंजन फिल्म का आनंद लेंगे। फिल्म की सरल की फिल्म की सरल कहानी है कि कार्तिकेय की एक्शन दूसरी और सुसत की दूसरा भाग दूसरे को पसंद नहीं आएगा। यदि आप इन पहलुओं से सहमत हुए तो आप इस सप्ताह के अंत में यह फिल्म देख सकते हैं। टाइम्स ऑफ इंडिया की निशिता नयापति ने 25 स्टार दिए और लिखा, सकन ऐसी फिल्म नहीं है जिसे आप तक की उम्मीद करते हैं, लेकिन जब इसमें केवल राम और कुछ एक्शन सीक्वेंस होते हैं तो मनोरंजन के लिए बहुत कुछ नहीं बचता है। द साउथ फर्स्ट की प्रकाश पचेती ने पंद्रह पाँच स्टार दिए और लिखा, सकन बोयापति ट्रेनों की एक नियमित नियमित और फार्मूला बंद कथा है। यह एक तर्कहीन कहानी और बेतुकी कॉमेडी के साथ बड़े पैमाने पर दर्शकों में अर्थहीन अफीम पैदा करता है, यहाँ तक कि मौज मस्ती के दिन को भी खराब कर सकता है। गणेश विसर्जन ओटीटी प्ले की त्रिवर्तन की नादा धूर ने पंद्रह स्टार दिए और लिखा, सगन एक ऐसी फिल्म है जो बोयापति की पिछली फिल्म विनय विद्या राम को भी असीम के रूप से बेहतर बनाएगा। यह कहने के लिए बहुत कुछ नहीं है, यह सिर्फ एक काम की एक बुरा दिन है। फिल्म निर्माता के लिए ram pothineni की पटकथा चयन संबंधी समस्या जारी रही है और संगीतकार की थमन जो कि एक्शन मनोरंजन की शौकीन है, बड़े अंतर से चूक गए। अभिलाषा की चेरुकुरी की सिनेमा एक्सप्रेस ने पंद्रह स्टार दिए और लिखा, सकन शायद ताबूत में आखिरी कील है, हो सकता है जो कि बोयापति फार्मूला है। द हिंदू की संगीत देवी डंडू ने फिल्म की आलोचना की और लिखा, कहानी कहने की चरित्र चित्रण, संगीत या एक्शन कोरियोग्राफी में कोई नवीनता नहीं होने के कारण सकन फूला हुआ है। यह उच्च की डेसिबल समूह की उत्सव के उत्सव में इतना निरंतर है कि आप अपना शोर बनाए रखना चाह सकते हैं। ईयरफोन रश करना आसान है। अंत में जब हमें पता चलता है कि दूसरा भाग होने वाला है तो यह एक खतरे की तरह लगता है। डेक्कन क्रॉनिकल की बीपीएस की प्रकाश ने चरित्र चित्रण और पटकथा लेखन की आलोचना की, जबकि इसे नासमझी प्रून की रक्त रंजित एक्शन गया करार दिया। फिल्म का अंतिम दृश्य एक टैगलाइन अनफोल्ड इन सकन के साथ प्रदर्शित होता है जो कि अगली कड़ी की ओर से इशारा करता है। और ram pothineni की एक ही दोनों की और अपने प्रदान के बाद उन्होंने वैशाखी की और आलोचनात्मक की सफलता रेडी 2008 में अभिनय किया। इसके बाद कंडीरिंगा की 2011 की सफलता से पहले वैशाखी की असफलताओं की एक श्रृंखला की गई। पोथिनेनी की अन्य उल्लेखनीय की कार्यों में पंडंगा चिस्को और ram pothineni का जन्म 15 मई उन्नीस अट्ठासी को हैदराबाद में मुरली पोथिनेनी के घर हुआ था। वह तेलुगु फिल्म निर्माता त्रिवंती रवि किशोर की भतीजी हैं। अभिनेता सरवान उनकी चचेरे भाई है। उनका परिवार विजयवाड़ा, आंध्र प्रदेश का रहने वाला है। पोथिनेनी की पहली बार तमिल भाषा की लघु फिल्म आदियालम 2002 में दिखाई दी, जहां उन्होंने 18 वर्षीय एक ड्रग एडिक्ट की भूमिका निभाई। इसके बाद उन्होंने 2006 में देवदासु के साथ थिएटर में अपनी शुरुआत की। उनकी दूसरी फिल्म ईशा सहानी के साथ जगदम सुकुमार की द्वारा निर्देशित थी। इसके बाद वह त्रिनु वैतला की द्वारा निर्देशित जेनेलिया डिसूजा के साथ रेडी में दिखाई दिए, जो व्यावसायिक के रूप से सफल रही। सफल रही। 2009 में उनकी दो रिलीज मस्का और गणेश जस्ट गणेश। 2010 में पोथिनेनी की केवल एक रिलीज थी, राम कृष्णा कृष्णा दिल राजू की द्वारा निर्मित और त्रिवास की द्वारा निर्देशित पोथिनेनी की अगली फिल्म कंदीरेंगा 2011 थी। बाद में उन्होंने एडू कांटे की प्रेमता में अभिनय किया। 2012 की तमन्ना के साथ करुणा करण की द्वारा निर्देशित और त्रिवांती रवि किशोर की द्वारा निर्मित। 2013 में पोथिनेनी भास्कर की द्वारा निर्देशित और बी वी एस एन प्रसाद की द्वारा निर्मित कृति खरबंदा के साथ ओंगोल की गीता में दिखाई। उसी वर्ष उन्होंने एक्शन कॉमेडी मसाला में वेंकटेश के साथ सह अभिनय किया, जो हिंदी फिल्म बोल बच्चन की रीमेक थी, जिसका निर्देशन की विजय भास्कर ने किया था और त्रिवंती रवि किशोर की संयुक्त रूप से निर्मित थी ड्यूस से बाबू। 2015 में पोथिनेनी ने दो फिल्मों में पडंगा चिस्को और शिवा में अभिनय किया, जबकि गोपीचंद मालिनी के द्वारा निर्देशित पडंगा चिस्को एक ही व्यावसायिक की सफलता थी। शिवम अपने करियर की सबसे बड़ी विफलताओं में से एक के रूप में समाप्त हुआ। 2016 में उनकी दो रिलीज हुई, दोनों उनकी अपनी प्रोडक्शन हाउस त्रिवंती मूवीज के द्वारा निर्मित नैनो शैलजा, जो एक व्यावसायिक की सफलता थी, और संतोष श्रीनिवास के द्वारा निर्देशित हाइपर, जो बॉक्स ऑफिस पर औसत थी। उनकी 2017 की आने वाली फिल्म विनाधी की ओकांते जिंदगी को मिश्रित समीक्षा मिली। 2018 में उन्होंने त्रिनाधा राव नकीना के द्वारा निर्देशित रोमांटिक कॉमेडी हेले गुरु माँ कोसमे में अभिनय किया। 2019 में उन्होंने एक्शन थ्रिलर आसमार्ट शंकर के लिए निर्देशन पुरी जगन्नाथ के साथ सहयोग किया। कई असफलताओं के बाद पोथिनेनी के लिए यह फिल्म व्यावसायिक के रूप से सफल है। इसने 90 करोड़ से अधिक की कमाई की, जो उनकी करियर की सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्म थी।
उनकी 2021 की फिल्म रेड थी, जहां उन्होंने दोहरी भूमिका निभाई थी। यह तमिल फिल्म थंडम 2018 की रीमेक है। 2022 में उन्होंने लिंगुसामी के द्वारा निर्देशित द वॉरियर में अभिनय किया। वहां उन्होंने एक पुलिस अधिकारी की भूमिका निभाई। फिल्म को आलोचकों से नकारात्मक समीक्षा मिली और यह बड़ी व्यावसायिक की विफलता थी। पोथिनेनी को बोयापति श्रीनू की स्कंद में अभिनय के लिए अनुबंधित किया गया कि यह उनकी पहली अखिल भारतीय फिल्म होगी। पोथिनेनी कई बार हैदराबाद टाइम्स के सौंदर्य की वांछनीय पुरुषों को सूची में शामिल किया गया। यह 2017 में ग्यारहवें, 2018 में ग्यारहवें, 2019 में तीसरे और 2020 में दूसरे स्थान पर रहे। पोथिनेनी ने अपना ही पहला ब्रांड समर्थन जॉन अब्राहम के साथ गार्नियर के लिए किया गया था। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज की इस video में हम बात करने वाले हैं साउथ की सुपरस्टार ram pothineni की करियर की सबसे बड़ी मूवी जिसका नाम है स्कंद। तो दोस्तों अगर आप भी ram pothineni की फ़ैन हो और अगर आप स्कंद मूवी को देखना चाहते हो और साथ ही साथ इस मूवी को budget and box office collection को जानना चाहते हो तो इस video में अंत तक जरूर बने रहिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना नाम भी ना भूलिएगा। स्कंद द अटैकर अनुवादित Hindu god of war son of lord Shiva एक 2023 की भारतीय तेलुगु भाषा की एक्शन फिल्म है जो बोयापति श्रीनू के द्वारा लिखित और निर्देशित है और इसमें ही दोनों की श्रेणी की और भाषा की एक्शन फिल्म है जो बोयापति श्रीनू के द्वारा लिखित और निर्देशित अज्जो स्टूडियोज के सहयोग से श्रीनिवास की सिल्वर स्क्रीन के तहत श्रीनिवास की चित्तूरी के द्वारा निर्मित है। फिल्म में ram pothineni दोहरी भूमिका में है, Sreeleela साई मंजरेकर और प्रिंस की सेसिल है। फिल्म की आधिकारिक की घोषणा फरवरी 2022 में अस्थायी की शीर्षक बोयपति रापो के तहत की गई थी, जबकि आधिकारिक का शीर्षक स्कंद की घोषणा जुलाई 2023 में की गई थी। मुख्य फोटोग्राफी अक्टूबर 2022 में शुरू हुई और अगस्त 2023 में समाप्त हुई। संगीत थमन एस के द्वारा रचित है, जबकि छायांकन और संपादन क्रमशः संतोष डेडेक और तमी राजू की द्वारा संभाला जाता है। स्कंद को 28 सितंबर 2023 को रिलीज किया गया था और इसे आलोचकों से मिश्रित से नकारात्मक की समीक्षा मिली।
आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री रायुडू की बेटी की शादी होने वाली है और तेलंगाना के मुख्यमंत्री रंजीत रेड्डी का बेटा जो मेहमान के रूप में विवाह स्थल पर पहुंचा, सभी को आश्चर्यचकित करते हुए विवाह स्थल से भाग गया। इससे दोनों मुख्यमंत्री नाराज हो जाती है और एक दूसरे को चुनौती देती है कि घटना से क्रोधित रायडू ने बदला लेने के लिए संजीत की रंजीत रेड्डी की बेटे को मारने के लिए एक हत्यारे को काम पर लगाया। इस बीच बिना नाम वाला एक नायक रायडू को बेटी और रंजीत रेड्डी की बेटी बिना नाम वाली महिला नायक जो उसकी सहपाठी भी होती है का अपहरण कर लेता है। यह अपहरण काउन ग्रुप कंपनी के सीईओ रुद्रा क्रांति रामकृष्ण राजू से जुड़ा है, जो अपनी मौत की सजा का इंतजार कर रहे हैं और रंजीत रेड्डी और रायडू दोनों ने अपनी आवेदन को वैध बनाने से इनकार करने के कारण उन्हें गलत तरीके से जेल में डाल दिया। यह पता चला है कि रामकृष्ण राजू वास्तव में नायक के पिता मणिक्रांत राजू की सबसे अच्छे दोस्त है। नायक रामकृष्ण राजू की बेगुनाही को सबूत की साबित करना चाहता है, क्योंकि उसे अपनी बेटी की रुद्रागंती प्रणीता को किसी भी नुकसान से बचाने के लिए दोष लेने के लिए मजबूर किया गया था, क्योंकि उसे रंजीत और रायडू ने बंदी बना लिया था। कोई विकल्प नहीं होने पर रंजीत और रायडू ने रामकृष्णा राजू को जेल से छुड़ा लिया और जिसके बाद दोनों नायक और उसके परिवार पर हमला किया, जहां नायक की हमशक्ल ने उन्हें बचा लिया। आखिरकार रंजीत और रायडू ने मीडिया के सामने अपने अपराध कबूल कर लिया, जहां उन्हें पता चला कि जिसने नायक और उसके परिवार को बचाया वह वास्तव में मेरको का एक ही मुख्य खात की हत्यारे हैं और रामकृष्ण राजू की बेटी की प्रीणित का प्रेम भी है। 18 फरवरी 2022 को श्रीनिवास सिल्वर स्क्रीन ने अपनी अगली फिल्म की घोषणा की, जो बोयापति त्रिनु के द्वारा निर्देशित है और इसमें ram pothineni मुख्य भूमिका में होंगे। इसे अस्थायी के तौर पर बोयापति रापो नाम दिया गया था। 1 जून 2022 को हैदराबाद में एक मुहूर्तम पूजा आयोजित की गई थी। 5 अक्टूबर 2022 को Sreeleela को पहली बार ram pothineni के साथ मुख्य महिला भूमिका निभाने की घोषणा की गई थी। 3 जुलाई 2023 को एक झलक जारी की गई, जिसमें सकन शीर्षक का पता चला। मुख्य फोटोग्राफी 6 अक्टूबर 2022 को हैदराबाद की रामोजी फिल्म सिटी में पहले शेड्यूल के साथ शुरू हुई। दूसरा शेड्यूल नवंबर में शुरू हुआ और इसमें एक एक्शन सीक्वेंस शामिल था। तीसरा शेड्यूल जनवरी 2023 में शुरू हुआ। शेड्यूल में पोथिनेनी और Sreeleela का एक ही दोषियों में शामिल था। साउंड की और बैकग्राउंड की बैकग्राउंड स्कोर एस की थमन की द्वारा तैयार किया गया जो कांदीरेंगा और मसाला 2013 और पडंगा चेस्को के बाद पोथिनेनी के साथ अपने चौथे सहयोग में है। सरे नेडू 2016 और अखंड 2021 के बाद बोयापति त्रिनु के साथ तीसरा सहयोग। पहला एल्कन की नी चुट्टू चुट्टू तीन अगस्त 2023 को जारी किया गया था। दूसरा एक शीर्षक गंधरमबाई अठारह अगस्त 2023 को जारी किया गया था। तीसरा एक शीर्षक दुमरे दुम्मा तीस अगस्त 2023 को जारी किया गया था। चौथा एकल शीर्षक कलट मामा अठारह सितंबर 2023 को जारी किया गया था और सकन को पहले ही 20 अक्टूबर 2023 को हिंदी, तमिल, कन्नड़ और मलयालम भाषाओं की डब संस्करणों के साथ तेलुगु में रिलीज किया जाना था, लेकिन इसे 28 सितंबर 2023 तक बढ़ा दिया गया। सकन को आलोचकों से मिश्रित की समीक्षा मिली। सकारात्मक नकारात्मक की समीक्षा मिली, जिन्होंने पोथिनेनी की प्रदर्शन और एक्शन दृश्यों की प्रशंसा की, जबकि इसकी कहानी और पटकथा की आलोचना की। एक से तेईस तेलुगु ने पैंतीस स्टार दिए और लिखा, सकन एक सामूहिक की प्रदर्शन, ऊर्जावान एक्शन दृश्यों और देखने के लायक की नृत्य प्रस्तुत करती है, जबकि प्रशंसक और जनता इस हाई वोल्टेज मनोरंजन फिल्म का आनंद लेंगे। फिल्म की सरल की फिल्म की सरल कहानी है कि कार्तिकेय की एक्शन दृश्य और सुसत की दूसरा भाग दूसरे को पसंद नहीं आएगा। यदि आप इन पहलुओं से सहमत हुए तो आप इस सप्ताह के अंत में यह फिल्म देख सकते हैं। टाइम्स ऑफ इंडिया की निशिता नयापति ने 25 स्टार दिए और लिखा, सकन ऐसी फिल्म नहीं है जिसे आप तक की उम्मीद करते हैं, लेकिन जब इसमें केवल राम और कुछ एक्शन सीक्वेंस होते हैं तो मनोरंजन के लिए बहुत कुछ नहीं बचता है। द साउथ फर्स्ट की प्रकाश पचेती ने पंद्रह पाँच स्टार दिए और लिखा, सकन बोयापति त्रेनू की एक नियमित नियमित और फार्मूला बंद कथा है। यह एक तर्कहीन कहानी और बेतुकी कॉमेडी के साथ बड़े पैमाने पर दर्शकों में अर्थहीन अफीम पैदा करता है, यहाँ तक कि मौज मस्ती के दिन को भी खराब कर सकता है। गणेश विसर्जन ओटीटी प्ले की त्रिवर्षन की नादा धूर ने पंद्रह स्टार दिए और लिखा, सगन एक ऐसी फिल्म है जो बोयापति की पिछली फिल्म विनय विद्या राम को भी असीम के रूप से बेहतर बनाएगा। यह कहने के लिए बहुत कुछ नहीं है, यह सिर्फ एक काम की एक बुरा दिन है। फिल्म निर्माता के लिए ram pothineni की पटकथा चयन संबंधी समस्या जारी रही है और संगीतकार की थमन जो कि एक्शन मनोरंजन के शौकीन हैं, बड़े अंतर से चूक गए। अभिलाषा की चेरुकुरी की सिनेमा एक्सप्रेस ने पंद्रह स्टार दिए और लिखा, स्कंद शायद ताबूत में आखिरी कील है। हो सकता है जो कि बोयापति फार्मूला है। द हिंदू की संगीत देवी डंडू ने फिल्म की आलोचना की और लिखा, कहानी कहने की चरित्र चित्रण, संगीत या एक्शन कोरियोग्राफी में कोई नवीनता नहीं होने के कारण स्कंद फूला हुआ है। यह उच्च की डेसिबल समूह की उत्सव के उत्सव में इतना निरंतर है कि आप अपना शोर बनाए रखना चाह सकते हैं। ईयरफोन रश करना आसान है। अंत में जब हमें पता चलता है कि दूसरा भाग होने वाला है तो यह एक खतरे की तरह लगता है। डेक्कन क्रॉनिकल की बीपीएस की प्रकाश ने चरित्र चित्रण और पटकथा लेखन की आलोचना की, जबकि इसे नासमझी प्रून की रक्त रंजित एक्शन गया करार दिया। फिल्म का अंतिम दृश्य एक टैगलाइन अनफोल्ड इन स्कंद के साथ प्रदर्शित होता है, जो कि अगली कड़ी की ओर से इशारा करता है। और Ram Pothineni की एक ही दोनों की और अपने प्रदान के बाद उन्होंने वैशाखी की और आलोचनात्मक की सफलता रेडी 2008 में अभिनय किया। इसके बाद कंदीरेंगा की 2011 की सफलता से पहले वैशाखी की असफलताओं की एक श्रृंखला की गई। पोथिनेनी की अन्य उल्लेखनीय की कार्यों में पंडंगा चिस्को और Ram Pothineni का जन्म 15 मई उन्नीस सौ अट्ठासी को हैदराबाद में मुरली पोथिनेनी के घर हुआ था। वह तेलुगु फिल्म निर्माता त्रिवंती रवि किशोर की भतीजे अभिनेता सरवान उनकी चचेरे भाई है। उनका परिवार विजयवाड़ा, आंध्र प्रदेश का रहने वाला है। पोथिनेनी की पहली बार तमिल भाषा की लघु फिल्म आदियालम 2002 में दिखाई दिए, जहां उन्होंने 18 वर्षीय एक ड्रग एडिक्ट की भूमिका निभाई। इसके बाद उन्होंने 2006 में देवदासु के साथ थिएटर में अपनी शुरुआत की। उनकी दूसरी फिल्म ईशा सहानी के साथ जगदम सुकुमार की द्वारा निर्देशित थी। इसके बाद वह त्रीनु वैतला की द्वारा निर्देशित जेनेलिया डिसूजा के साथ रेडी में दिखाई दिए, जो व्यावसायिक के रूप से सफल रही। सफल रही। 2009 में उनकी दो रिलीज मस्का और गणेश जस्ट गणेश। 2010 में पोथिनेनी की केवल एक रिलीज थी राम कृष्णा कृष्णा दिल राजू की द्वारा निर्मित और त्रिवास की द्वारा निर्देशित पोथिनेनी की अगली फिल्म कंदीरेंगा 2011 थी। बाद में उन्होंने एडू कांटे की प्रेमता में अभिनय किया। 2012 की तमन्ना के साथ करुणाकरण की द्वारा निर्देशित और त्रवांती रवि किशोर की द्वारा निर्मित। 2013 में पोथिनेनी भास्कर की द्वारा निर्देशित और बी वी एस एन प्रसाद की द्वारा निर्मित कृति खरबंदा के साथ ओंगोल की गीता में दिखाई। उसी वर्ष उन्होंने एक्शन कॉमेडी मसाला में वेंकटेश के साथ सह अभिनय किया, जो हिंदी फिल्म बोल बच्चन की रीमेक थी, जिसका निर्देशन की विजय भास्कर ने किया था और त्रिवंती रवि किशोर की संयुक्त रूप से निर्मित थी ड्यूस से बाबू। 2015 में पोथिनेनी ने दो फिल्मों में पडंगा चिस्को और शिवा में अभिनय किया, जबकि गोपीचंद मालिनी के द्वारा निर्देशित पडंगा चिस्को एक की व्यवसायिक की सफलता थी। शिवम अपने करियर की सबसे बड़ी विफलताओं में से एक के रूप में समाप्त हुआ। 2016 में उनकी दो रिलीज हुई, दोनों उनकी अपनी प्रोडक्शन हाउस त्रिवंती मूवीज के द्वारा निर्मित नैनो शैलजा, जो एक व्यवसायिक की सफलता थी, और संतोष श्रीनिवास के द्वारा निर्देशित हाइपर, जो बॉक्स ऑफिस पर औसत थी। उनकी 2017 की आने वाली फिल्म विनाधी की ओकांते जिंदगी को मिश्रित समीक्षा मिली। 2018 में उन्होंने त्रिनाथा राव नकीना के द्वारा निर्देशित रोमांटिक कॉमेडी हेले गुरु माँ कोसमे में अभिनय किया। 2019 में उन्होंने एक्शन थ्रिलर आसमार्ट शंकर के लिए निर्देशन पुरी जगन्नाथ के साथ सहयोग किया। कई असफलताओं के बाद पोथिनेनी के लिए यह फिल्म व्यावसायिक के रूप से सफल है। इसने नब्बे करोड़ से अधिक की कमाई की, जो उनकी करियर की सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्म थी। उनकी 2021 की फिल्म रेड थी, जहां उन्होंने दोहरी भूमिका निभाई थी। यह तमिल फिल्म थंडम 2018 की रीमेक है। 2022 में उन्होंने लिंगुसामी के द्वारा निर्देशित द वॉरियर में अभिनय किया। वहां उन्होंने एक पुलिस अधिकारी की भूमिका निभाई। फिल्म को आलोचकों से नकारात्मक समीक्षा मिली और यह बड़ी व्यवसायिक की विफलता थी। पोथिनेनी को बोयापति श्रीनू की सकन में अभिनय के लिए अनुबंधित किया गया कि यह उनकी पहली अखिल भारतीय फिल्म होगी। पोथिनेनी कई बार हैदराबाद टाइम्स के सौंदर्य की वांछनीय पुरुषों को सूची में शामिल किया गया। यह 2017 में ग्यारहवें, 2018 में ग्यारहवें, 2019 में तीसरे और 2020 में दूसरे स्थान पर रहे। पोथिनेनी ने अपना ही पहला ब्रांड समर्थन जॉन अब्राहम के साथ गार्नियर के लिए किया गया था।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं साउथ की सुपरस्टार ram pothineni की करियर की सबसे बड़ी मूवी जिसका नाम है स्कंद। तो दोस्तों, अगर आप भी ram pothineni की फ़ैन हो और अगर आप स्कंद मूवी को देखना चाहते हो और साथ ही साथ इस मूवी को budget and box office collection को जानना चाहते हो तो इस video में अंत तक जरूर बने रहिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना नाम भी ना भूलिएगा। स्कंद द अटैकर अनुवादित Hindu god of war son of Lord Shiva एक दो हज़ार तेईस की भारतीय तेलुगु भाषा की एक्शन फिल्म है जो बोयापति श्रीनू के द्वारा लिखित और निर्देशित है और इसमें ही दोनों की श्रेणी की और भाषा की एक्शन फिल्म है जो बोयापति श्रीनू के द्वारा लिखित और निर्देशित अज्जो स्टूडियोज के सहयोग से श्रीनिवास की सिल्वर स्क्रीन के तहत श्रीनिवास की चित्तूरी के द्वारा निर्मित है। फिल्म में ram pothineni दोहरी भूमिकाओं में है, Sreeleela साई मंजरेकर और प्रिंस की सेसिल है। फिल्म की आधिकारिक की घोषणा फरवरी 2022 में अस्थायी की शीर्षक बोयपति रापो के तहत की गई थी, जबकि आधिकारिक का शीर्षक स्कंद की घोषणा जुलाई 2023 में की गई थी। मुख्य फोटोग्राफी अक्टूबर 2022 में शुरू हुई और अगस्त 2023 में समाप्त हुई। संगीत थमन एस के द्वारा रचित है, जबकि छायांकन और संपादन क्रमशः संतोष डेडेक और तमी राजू की द्वारा संभाला जाता है। स्कंद को 28 सितंबर 2023 को रिलीज किया गया था और इसे आलोचकों से मिश्रित से नकारात्मक की समीक्षा मिली। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री रायुडू की बेटी की शादी होने वाली है और तेलंगाना के मुख्यमंत्री रंजीत रेड्डी का बेटा जो मेहमान के रूप में विवाह स्थल पर पहुंचा, सभी को आश्चर्यचकित करते हुए विवाह स्थल से भाग गया। इससे दोनों मुख्यमंत्री नाराज हो जाती है और एक दूसरे को चुनौती देती है कि घटना से क्रोधित रायडू ने बदला लेने के लिए संजीत की रंजीत रेड्डी की बेटे को मारने के लिए एक हत्यारे को काम पर लगाया। इस बीच बिना नाम वाला एक नायक रायडू को बेटी और रंजीत रेड्डी की बेटी बिना नाम वाली महिला नायक जो उसकी सहपाठी भी होती है का अपहरण कर लेता है। यह अपहरण काउन ग्रुप कंपनी के सीईओ रुद्रा क्रांति रामकृष्ण राजू से जुड़ा है, जो अपनी मौत की सजा का इंतजार कर रहे हैं और रंजीत रेड्डी और रायडू दोनों ने अपनी अवैध धन को वैध बनाने से इनकार करने के कारण उन्हें गलत तरीके से जेल में डाल दिया। यह पता चला है कि रामकृष्ण राजू वास्तव में नायक के पिता मणिक्रांत राजू की सबसे अच्छे दोस्त है। नायक रामकृष्ण राजू की बेगुनाही को सबूत की साबित करना चाहता है, क्योंकि उसे अपनी बेटी की रुद्रागंती परिणीता को किसी भी नुकसान से बचाने के लिए दोष लेने के लिए मजबूर किया गया था, क्योंकि उसे रंजीत और रायडू ने बंदी बना लिया था। कोई विकल्प नहीं होने पर रंजीत और रायडू ने रामकृष्णा राजू को जेल से छुड़ा लिया और जिसके बाद दोनों नायक और उसके परिवार पर हमला किया, जहां नायक की हमशक्ल ने उन्हें बचा लिया। आखिरकार रंजीत और रायडू ने मीडिया के सामने अपने अपराध कबूल कर लिया, जहां उन्हें पता चला कि जिसने नायक और उसके परिवार को बचाया वह वास्तव में मेरको का एक ही मुख्य खात की हत्यारे हैं और रामकृष्ण राजू की बेटी की प्रीणीत का प्रेम भी है। 18 फरवरी 2022 को श्रीनिवास सिल्वर स्क्रीन ने अपनी अगली फिल्म की घोषणा की, जो बोयापति त्रिनु के द्वारा निर्देशित है और इसमें ram pothineni मुख्य भूमिका में होंगे। इसे अस्थायी के तौर पर बोयापति रापो नाम दिया गया था। 1 जून 2022 को हैदराबाद में एक मुहूर्तम पूजा आयोजित की गई थी। 5 अक्टूबर 2022 को Sreeleela को पहली बार ram pothineni के साथ मुख्य महिला भूमिका निभाने की घोषणा की गई थी। 3 जुलाई 2023 को एक झलक जारी की गई, जिसमें सकन शीर्षक का पता चला। मुख्य फोटोग्राफी 6 अक्टूबर 2022 को हैदराबाद की रामोजी फिल्म सिटी में पहले शेड्यूल के साथ शुरू हुई। दूसरा शेड्यूल नवंबर में शुरू हुआ और इसमें एक एक्शन सीक्वेंस शामिल था। तीसरा शेड्यूल जनवरी 2023 में शुरू हुआ। शेड्यूल में पोथिनेनी और Sreeleela का एक ही दृश्यों में शामिल था। साउंड की और बैकग्राउंड की बैकग्राउंड स्कोर एस की थमन की द्वारा तैयार किया गया, जो कांदीरेंगा और मसाला 2013 और परंगा चेस्को के बाद पोथिनेनी के साथ अपने चौथे सहयोग में है। सरे नेडू 2016 और अखंड 2021 के बाद बोयापति त्रिनु के साथ तीसरा सहयोग। पहला एलकन की नी चुट्टू चुट्टू 3 अगस्त 2023 को जारी किया गया था। दूसरा एक शीर्षक गंधरमबाई 18 अगस्त 2023 को जारी किया गया था। तीसरा एकल शीर्षक दुमरे दुम्मा 30 अगस्त 2023 को जारी किया गया था। चौथा एकल शीर्षक कलट मामा 18 सितंबर 2023 को जारी किया गया था और सकन को पहले ही 20 अक्टूबर 2023 को हिंदी, तमिल, कन्नड़ और मलयालम भाषाओं की डब संस्करणों के साथ तेलुगु में रिलीज किया जाना था, लेकिन इसे 28 सितंबर 2023 तक बढ़ा दिया गया। सकन को आलोचकों से मिश्रित की समीक्षा मिली।
सकारात्मक नकारात्मक की समीक्षा मिली, जिन्होंने पोथिनेनी की प्रदर्शन और एक्शन दृश्यों की प्रशंसा की, जबकि इसकी कहानी और पटकथा की आलोचना की। एक से तेईस तेलुगु ने पैंतीस स्टार दिए और लिखा, सकन एक सामूहिक की प्रदर्शन, ऊर्जावान एक्शन दृश्यों और देखने के लायक की नृत्य प्रस्तुत करती है, जबकि प्रशंसक और जनता इस हाई वोल्टेज मनोरंजन फिल्म का आनंद लेंगे। फिल्म की सरल की फिल्म की सरल कहानी है कि कार्तिकेय की एक्शन दृश्य और सुसत की दूसरा भाग दूसरे को पसंद नहीं आएगा। यदि आप इन पहलुओं से सहमत हुए तो आप इस सप्ताह के अंत में यह फिल्म देख सकते हैं। टाइम्स ऑफ इंडिया की निशिता नयापति ने 25 स्टार दी और लिखा, सकन ऐसी फिल्म नहीं है जिसे आप तक की उम्मीद करते हैं, लेकिन जब इसमें केवल राम और कुछ एक्शन सीक्वेंस होते हैं तो मनोरंजन के लिए बहुत कुछ नहीं बचता है। द साउथ फर्स्ट की प्रकाश पचेती ने पंद्रह पाँच स्टार दिए और लिखा, सकन बोयापति त्रेनों की एक नियमित नियमित और फार्मूला बंद कथा है। यह एक तर्कहीन कहानी और बेतुकी कॉमेडी के साथ बड़े पैमाने पर दर्शकों में अर्थहीन अफीम पैदा करता है, यहाँ तक कि मौज मस्ती के दिन को भी खराब कर सकता है। गणेश विसर्जन ओटीटी प्ले की त्रिवर्षन की नादा धूर ने पंद्रह स्टार दिए और लिखा, सगन एक ऐसी फिल्म है जो बोयापति की पिछली फिल्म विनय विद्या राम को भी असीम के रूप से बेहतर बनाएगा। यह कहने के लिए बहुत कुछ नहीं है, यह सिर्फ एक काम की एक बुरा दिन है। फिल्म निर्माता के लिए ram pothineni की पटकथा चयन संबंधी समस्या जारी रही है और संगीतकार की थमन जो कि एक्शन मनोरंजन की शौकीन है, बड़े अंतर से चूक गए। अभिलाषा की चेरुकुरी की सिनेमा एक्सप्रेस ने पंद्रह स्टार दिए और लिखा, सकन शायद ताबूत में आखिरी कील है, हो सकता है जो कि बोयापति फार्मूला है। द हिंदू की संगीत देवी डंडू ने फिल्म की आलोचना की और लिखा, कहानी कहने की चरित्र चित्रण, संगीत या एक्शन कोरियोग्राफी में कोई नवीनता नहीं होने के कारण सकन फूला हुआ है। यह उच्च की डेसिबल समूह की उत्सव के उत्सव में इतना निरंतर है कि आप अपना शोर बनाए रखना चाह सकते हैं। ईयरफोन रश करना आसान है। अंत में जब हमें पता चलता है कि दूसरा भाग होने वाला है तो यह एक खतरे की तरह लगता है। डेक्कन क्रॉनिकल की बीपीएस की प्रकाश ने चरित्र चित्रण और पटकथा लेखन की आलोचना की, जबकि इसे नासमझी प्रून की रक्त रंजित एक्शन गया करार दिया। फिल्म का अंतिम दृश्य एक टैगलाइन अनफोल्ड इन सकन के साथ प्रदर्शित होता है, जो कि अगली कड़ी की ओर से इशारा करता है।
और Ram Pothineni की एक ही दोनों की और अपने प्रदान के बाद उन्होंने वैशाखी की और आलोचनात्मक की सफलता रेडी 2008 में अभिनय किया। इसके बाद कंदीरेंगा की 2011 की सफलता से पहले वैशाखी की असफलताओं की एक श्रृंखला की गई। पोथिनेनी की अन्य उल्लेखनीय की कार्यों में पंडंगा चिस्को और Ram Pothineni का जन्म 15 मई उन्नीस सौ अट्ठासी को हैदराबाद में मुरली पोथिनेनी के घर हुआ था। वह तेलुगु फिल्म निर्माता त्रिवंती रवि किशोर की भतीजे अभिनेता सरवान उनकी चचेरे भाई है। उनका परिवार विजयवाड़ा, आंध्र प्रदेश का रहने वाला है। पोथिनेनी की पहली बार तमिल भाषा की लघु फिल्म आदियालम 2002 में दिखाई दी, जहां उन्होंने 18 वर्षीय एक ड्रग एडिक्ट की भूमिका निभाई। इसके बाद उन्होंने 2006 में देवदासु के साथ थिएटर में अपनी शुरुआत की। उनकी दूसरी फिल्म ईशा सहानी के साथ जगदम सुकुमार की द्वारा निर्देशित थी। इसके बाद वह त्रीनू वैतला की द्वारा निर्देशित जेनेलिया डिसूजा के साथ रेडी में दिखाई दिए, जो व्यावसायिक के रूप से सफल रही। सफल रही। 2009 में उनकी दो रिलीज मस्का और गणेश जस्ट गणेश 2010 में पोथिनेनी की केवल एक रिलीज थी राम कृष्णा कृष्णा दिल राजू की द्वारा निर्मित और त्रिवास की द्वारा निर्देशित पोथिनेनी की अगली फिल्म कंदीरेंगा 2011 थी। बाद में उन्होंने एडू कांटे की प्रेमता में अभिनय किया। 2012 की तमन्ना के साथ करुणा करण की द्वारा निर्देशित और त्रिवांती रवि किशोर की द्वारा निर्मित। 2013 में पोथिनेनी भास्कर की द्वारा निर्देशित और बी वी एस एन प्रसाद की द्वारा निर्मित कृति खरबंदा के साथ ओंगोल की गीता में दिखाई। उसी वर्ष उन्होंने एक्शन कॉमेडी मसाला में वेंकटेश के साथ सह अभिनय किया, जो हिंदी फिल्म बोल बच्चन की रीमेक थी, जिसका निर्देशन की विजय भास्कर ने किया था और त्रिवंती रवि किशोर की संयुक्त रूप से निर्मित थी ड्यूस बाबू। 2015 में पोथिनेनी ने दो फिल्मों में पडंगा चिस्को और शिवा में अभिनय किया, जबकि गोपीचंद मालिनी के द्वारा निर्देशित पडंगा चिस्को एक ही व्यावसायिक की सफलता थी। शिवम अपने करियर की सबसे बड़ी विफलताओं में से एक के रूप में समाप्त हुआ। 2016 में उनकी दो रिलीज हुई, दोनों उनकी अपनी प्रोडक्शन हाउस त्रिवंती मूवीज के द्वारा निर्मित नैनू शैलजा, जो एक व्यावसायिक की सफलता थी, और संतोष श्रीनिवास के द्वारा निर्देशित हाइपर, जो बॉक्स ऑफिस पर औसत थी।
उनकी 2017 की आने वाली फिल्म विनाधी की ओकांते जिंदगी को मिश्रित समीक्षा मिली। 2018 में उन्होंने त्रिनाधा राव नकीना के द्वारा निर्देशित रोमांटिक कॉमेडी हेलो गुरु माँ कोसमे में अभिनय किया। 2019 में उन्होंने एक्शन थ्रिलर आसमार्ट शंकर के लिए निर्देशन पुरी जगन्नाथ के साथ सहयोग किया। कई असफलताओं के बाद पोथिनेनी के लिए यह फिल्म व्यावसायिक के रूप से सफल है। इसने 90 करोड़ से अधिक की कमाई की, जो उनकी करियर की सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्म थी। उनकी 2021 की फिल्म रेड थी, जहां उन्होंने दोहरी भूमिका निभाई थी। यह तमिल फिल्म थंडम 2018 की रीमेक है। 2022 में उन्होंने लिंगुसामी के द्वारा निर्देशित द वॉरियर में अभिनय किया। वहां उन्होंने एक पुलिस अधिकारी की भूमिका निभाई। फिल्म को आलोचकों से नकारात्मक समीक्षा मिली और यह बड़ी व्यावसायिक की विफलता थी। पोथिनेनी को बोयापति श्रीनू की स्कंद में अभिनय के लिए अनुबंधित किया गया कि यह उनकी पहली अखिल भारतीय फिल्म होगी। पोथिनेनी कई बार हैदराबाद टाइम्स के सौंदर्य की वांछनीय पुरुषों को सूची में शामिल किया गया। यह 2017 में ग्यारहवें, 2018 में ग्यारहवें, 2019 में तीसरे और 2020 में दूसरे स्थान पर रहे। पोथिनेनी ने अपना ही पहला ब्रांड समर्थन जॉन अब्राहम के साथ गार्नियर के लिए किया गया था। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज की इस video में हम बात करने वाले हैं साउथ की सुपरस्टार ram pothineni की करियर की सबसे बड़ी मूवी जिसका नाम है स्कंद। तो दोस्तों अगर आप भी ram pothineni की फ़ैन हो और अगर आप स्कंद मूवी को देखना चाहते हो और साथ ही साथ इस मूवी को budget and box office collection को जानना चाहते हो तो इस video में अंत तक जरूर बने रहिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना नाम भी ना भूलिएगा। स्कंद द अटैकर अनुवादित Hindu god of war son of lord Shiva एक 2023 की भारतीय तेलुगु भाषा की एक्शन फिल्म है जो बोयापति श्रीनू के द्वारा लिखित और निर्देशित है और इसमें ही दोनों की श्रेणी की और भाषा की एक्शन फिल्म है जो बोयापति श्रीनू के द्वारा लिखित और निर्देशित अजो स्टूडियोज के सहयोग से श्रीनिवास की सिल्वर स्क्रीन के तहत श्रीनिवास की चित्तूरी के द्वारा निर्मित है। फिल्म में ram pothineni दोहरी भूमिकाओं में है, Sreeleela साई मंजरेकर और प्रिंस की सेसिल है।
फिल्म की आधिकारिक की घोषणा फरवरी 2022 में अस्थायी की शीर्षक बोयपति रापो के तहत की गई थी, जबकि आधिकारिक का शीर्षक सकन की घोषणा जुलाई 2023 में की गई थी। मुख्य फोटोग्राफी अक्टूबर 2022 में शुरू हुई और अगस्त 2023 में समाप्त हुई। संगीत थमन एस के द्वारा रचित है, जबकि छायांकन और संपादन क्रमशः संतोष डेडेक और तमिराजू की द्वारा संभाला जाता है। सकन को 28 सितंबर 2023 को रिलीज किया गया था और इसे आलोचकों से मिश्रित से नकारात्मक की समीक्षा मिली। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री रायुडू की बेटी की शादी होने वाली है और तेलंगाना के मुख्यमंत्री रंजीत रेड्डी का बेटा जो मेहमान के रूप में विवाह स्थल पर पहुंचा, सभी को आश्चर्यचकित करते हुए विवाह स्थल से भाग गया। इससे दोनों मुख्यमंत्री नाराज हो जाती है और एक दूसरे को चुनौती देती है कि घटना से क्रोधित रायडू ने बदला लेने के लिए संजीत की रंजीत रेड्डी की बेटे को मारने के लिए एक हत्यारे को काम पर लगाया। इस बीच बिना नाम वाला एक नायक रायडू को बेटी और रंजीत रेड्डी की बेटी बिना नाम वाली महिला नायक जो उसकी सहपाठी भी होती है का अपहरण कर लेता है। यह अपहरण काउन ग्रुप कंपनी के सीईओ रुद्रा क्रांति रामकृष्ण राजू से जुड़ा है, जो अपनी मौत की सजा का इंतजार कर रहे हैं और रंजीत रेड्डी और रायडू दोनों ने अपने अवैध धन को वैध बनाने से इनकार करने के कारण उन्हें गलत तरीके से जेल में डाल दिया। यह पता चला है कि रामकृष्ण राजू वास्तव में नायक के पिता मणिक्रांत राजू की सबसे अच्छे दोस्त है। नायक रामकृष्ण राजू की बेगुनाही को सबूत की साबित करना चाहता है, क्योंकि उसे अपनी बेटी की रुद्रागंती प्रणीता को किसी भी नुकसान से बचाने के लिए दोष लेने के लिए मजबूर किया गया था, क्योंकि उसे रंजीत और रायडू ने बंदी बना लिया था। कोई विकल्प नहीं होने पर रंजीत और रायडू ने रामकृष्णा राजू को जेल से छुड़ा लिया और जिसके बाद दोनों नायक और उसके परिवार पर हमला किया, जहां नायक की हमशक्ल ने उन्हें बचा लिया। आखिरकार रंजीत और रायडू ने मीडिया के सामने अपने अपराध कबूल कर लिया, जहां उन्हें पता चला कि जिसने नायक और उसके परिवार को बचाया वह वास्तव में मेरको का एक ही मुख्य खात की हत्यारे हैं और रामकृष्ण राजू की बेटी की प्रीणित का प्रेम भी है। 18 फरवरी 2022 को श्रीनिवास सिल्वर स्क्रीन ने अपनी अगली फिल्म की घोषणा की, जो बोयापति त्रिनु के द्वारा निर्देशित है और इसमें ram pothineni मुख्य भूमिका में होंगे।
इसे अस्थायी के तौर पर बोयापति रापू नाम दिया गया था। एक जून 2022 को हैदराबाद में एक मुहूर्तम पूजा आयोजित की गई थी। 5 अक्टूबर 2022 को Sreeleela को पहली बार ram pothineni के साथ मुख्य महिला भूमिका निभाने की घोषणा की गई थी। 3 जुलाई 2023 को एक झलक जारी की गई, जिसमें सकन शीर्षक का पता चला। मुख्य फोटोग्राफी 6 अक्टूबर 2022 को हैदराबाद की रामोजी फिल्म सिटी में पहले शेड्यूल के साथ शुरू हुई। दूसरा शेड्यूल नवंबर में शुरू हुआ और इसमें एक एक्शन सीक्वेंस शामिल था। तीसरा शेड्यूल जनवरी 2023 में शुरू हुआ। शेड्यूल में पोथिनेनी और Sreeleela का एक ही दृश्यों में शामिल था। साउंड की और बैकग्राउंड की बैकग्राउंड स्कोर एस की थमन की द्वारा तैयार किया गया, जो कांदीरेंगा और मसाला 2013 और पतंगा चेस्को के बाद पोथिनेनी के साथ अपने चौथे सहयोग में है। सरे नेडू 2016 और अखंड 2021 के बाद बोयापति तीनों के साथ तीसरा सहयोग। पहला एलकन की नी चुट्टू चुट्टू 3 अगस्त 2023 को जारी किया गया था। दूसरा एक शीर्षक गंधरमबाई 18 अगस्त 2023 को जारी किया गया था। तीसरा एक शीर्षक दुमरे दुम्मा 30 अगस्त 2023 को जारी किया गया था। चौथा एक शीर्षक कलट मामा 18 सितंबर 2023 को जारी किया गया था और सकन को पहले ही 20 अक्टूबर 2023 को हिंदी, तमिल, कन्नड़ और मलयालम भाषाओं की डब संस्करणों के साथ तेलुगु में रिलीज किया जाना था, लेकिन इसे 28 सितंबर 2023 तक बढ़ा दिया गया। सकन को आलोचकों से मिश्रित की समीक्षा मिली। सकारात्मक नकारात्मक की समीक्षा मिली, जिन्होंने पोथिनेनी की प्रदर्शन और एक्शन दृश्यों की प्रशंसा की, जबकि इसकी कहानी और पटकथा की आलोचना की। एक से तेईस तेलुगु ने 35 स्टार दिए और लिखा, सकन एक समूही की प्रदर्शन, ऊर्जावान एक्शन दृश्यों और देखने के लायक की नृत्य प्रस्तुत करती है, जबकि प्रशंसक और जनता इस हाई वोल्टेज मनोरंजन फिल्म का आनंद लेंगे। फिल्म की सरल की फिल्म की सरल कहानी है कि कार्तिकेय की एक्शन दृश्य और सुसत की दूसरा भाग दूसरे को पसंद नहीं आएगा। यदि आप इन पहलुओं से सहमत हुए तो आप इस सप्ताह के अंत में यह फिल्म देख सकती है। टाइम्स ऑफ इंडिया की निशिता नयापति ने 25 स्टार दी और लिखा, सकन ऐसी फिल्म नहीं है जिसे आप तक की उम्मीद करते हैं, लेकिन जब इसमें केवल राम और कुछ एक्शन सीक्वेंस होते हैं तो मनोरंजन के लिए बहुत कुछ नहीं बचता है। द साउथ फर्स्ट की प्रकाश पचेती ने पंद्रह पाँच स्टार दिए और लिखा, सकन बोयापति त्रेनू की एक नियमित नियमित और।
फार्मूला वन कथा है। यह एक तर्कहीन कहानी और बेतुकी कॉमेडी के साथ बड़े पैमाने पर दर्शकों में अर्थहीन अफीम पैदा करता है, यहाँ तक कि मौज मस्ती के दिन को भी खराब कर सकता है। गणेश विसर्जन ओटीटी प्ले की त्रिवर्षन की नादाधुर ने पंद्रह स्टार दिए और लिखा, सकन एक ऐसी फिल्म है जो बोयापति की पिछली फिल्म विनय विधेय राम को भी असीम के रूप से बेहतर बनाएगा। यहाँ कहने के लिए बहुत कुछ नहीं है, यह सिर्फ एक काम की एक बुरा दिन है। फिल्म निर्माता के लिए Ram Pothineni की पटकथा चयन संबंधी समस्या जारी रही है और संगीतकार की थमन जो कि एक्शन मनोरंजन की शौकीन है, बड़े अंतर से चूक गए। अभिलाषा की चेरुकुरी की सिनेमा एक्सप्रेस ने पंद्रह स्टार दिए और लिखा, सकन शायद ताबूत में आखिरी कील है, हो सकता है जो कि बोयापति फार्मूला है। द हिंदू की संगीत देवी डंडू ने फिल्म की आलोचना की और लिखा, कहानी कहने की चरित्र चित्रण, संगीत या एक्शन कोरियोग्राफी में कोई नवीनता नहीं होने के कारण सकन फूला हुआ है। यह उच्च की डेसिबल समूह की उत्सव के उत्सव में इतना निरंतर है कि आप अपना शोर बनाए रखना चाह सकते हैं। ईयरफोन रश करना आसान है। अंत में जब हमें पता चलता है कि दूसरा भाग होने वाला है तो यह एक खतरे की तरह लगता है। डेक्कन क्रॉनिकल की बीपीएस की प्रकाश ने चरित्र चित्रण और पटकथा लेखन की आलोचना की, जबकि इसे नासमझी प्रून की रक्तरंजित एक्शन गायक करार दिया। फिल्म का अंतिम दृश्य एक टैगलाइन अनफोल्ड इन सकन के साथ प्रदर्शित होता है जो कि अगली कड़ी की ओर से इशारा करता है। और Ram Pothineni की एक ही दोनों की और अपने प्रदान के बाद उन्होंने वैशाखी की और आलोचनात्मक की सफलता रेडी 2008 में अभिनय किया। इसके बाद कंडीरिंगा की 2011 की सफलता से पहले वैशाखी की असफलताओं की एक श्रृंखला की गई। पोथिनेनी की अन्य उल्लेखनीय की कार्यों में पंडंगा चिस्को और Ram Pothineni का जन्म 15 मई उन्नीस सौ अट्ठासी को हैदराबाद में मुरली पोथिनेनी के घर हुआ था। वह तेलुगु फिल्म निर्माता त्रिवंती रवि किशोर की भतीजे अभिनेता सरवान उनकी चचेरे भाई है। उनका परिवार विजयवाड़ा, आंध्र प्रदेश का रहने वाला है। पोथिनेनी की पहली बार तमिल भाषा की लघु फिल्म आदियालम 2002 में दिखाई दी, जहां उन्होंने 18 वर्षीय एक ड्रग एडिक्ट की भूमिका निभाई। इसके बाद उन्होंने 2006 में देवदासु के साथ थिएटर में अपनी शुरुआत की। उनकी दूसरी फिल्म ईशा सहानी के साथ जगदम सुकुमार की द्वारा निर्देशित थी। इसके बाद वह त्रीनु वैतला की द्वारा निर्देशित जेनेलिया डिसूजा के साथ रेडी में दिखाई दिए, जो व्यावसायिक के रूप से सफल रही।
सफल रही। 2009 में उनकी दो रिलीज मस्का और गणेश जस्ट गणेश 2010 में पोथिनेनी की केवल एक रिलीज थी राम कृष्णा कृष्णा दिल राजू की द्वारा निर्मित और त्रिवास की द्वारा निर्देशित पोथिनेनी की अगली फिल्म कंदीरेंगा 2011 थी। बाद में उन्होंने एडू कांटे की प्रेमता में अभिनय किया। 2012 की तमन्ना के साथ करुणा करण की द्वारा निर्देशित और त्रवांती रवि किशोर की द्वारा निर्मित। 2013 में पोथिनेनी भास्कर की द्वारा निर्देशित और बी वी एस एन प्रसाद की द्वारा निर्मित कृति खरबंदा के साथ ओंगोल की गीता में दिखाई। उसी वर्ष उन्होंने एक्शन कॉमेडी मसाला में वेंकटेश के साथ सह अभिनय किया, जो हिंदी फिल्म बोल बच्चन की रीमेक थी, जिसका निर्देशन की विजय भास्कर ने किया था और त्रिवंती रवि किशोर की संयुक्त रूप से निर्मित थी ड्यूस से बाबू। 2015 में पोथिनेनी ने दो फिल्मों में पडंगा चिस्को और शिवा में अभिनय किया, जबकि गोपीचंद मालिनी के द्वारा निर्देशित पडंगा चिस्को एक की व्यवसायिक की सफलता थी। शिवम अपने करियर की सबसे बड़ी विफलताओं में से एक के रूप में समाप्त हुआ। 2016 में उनकी दो रिलीज हुई, दोनों उनकी अपनी प्रोडक्शन हाउस त्रिवंती मूवीज के द्वारा निर्मित नैनो शैलजा, जो एक व्यवसायिक की सफलता थी, और संतोष श्रीनिवास के द्वारा निर्देशित हाइपर, जो बॉक्स ऑफिस पर औसत थी। उनकी 2017 की आने वाली फिल्म विनाधी की ओकांते जिंदगी को मिश्रित समीक्षा मिली। 2018 में उन्होंने त्रिनाधा राव नकीना के द्वारा निर्देशित रोमांटिक कॉमेडी हेले गुरु माँ कोसमे में अभिनय किया। 2019 में उन्होंने एक्शन थ्रिलर आसमार्ट शंकर के लिए निर्देशन पुरी जगन्नाथ के साथ सहयोग किया। कई असफलताओं के बाद पोथिनेनी के लिए यह फिल्म व्यावसायिक के रूप से सफल है। इसने नब्बे करोड़ से अधिक की कमाई की, जो उनकी करियर की सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्म थी। उनकी 2021 की फिल्म रेड थी, जहां उन्होंने दोहरी भूमिका निभाई थी। यह तमिल फिल्म थंडम 2018 की रीमेक है। 2022 में उन्होंने लिंगुसामी के द्वारा निर्देशित द वॉरियर में अभिनय किया। वहां उन्होंने एक पुलिस अधिकारी की भूमिका निभाई। फिल्म को आलोचकों से नकारात्मक समीक्षा मिली और यह बड़ी व्यावसायिक की विफलता थी। पोथिनेनी को बोयापति श्रीनू की सकन में अभिनय के लिए अनुबंधित किया गया कि यह उनकी पहली अखिल भारतीय फिल्म होगी।
Pothineni कई बार हैदराबाद टाइम्स के सौंदर्य की वांछनीय पुरुषों को सूची में शामिल किया गया। यह 2017 में ग्यारहवें, 2018 में ग्यारहवें, 2019 में तीसरे और 2020 में दूसरे स्थान पर रहे। पोथिनेनी ने अपना ही पहला ब्रांड समर्थन जॉन अब्राहम के साथ गार्नियर के लिए किया गया था। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज की इस video में हम बात करने वाले हैं साउथ की सुपरस्टार ram pothineni की करियर की सबसे बड़ी मूवी जिसका नाम है स्कंद। तो दोस्तों अगर आप भी ram pothineni की फ़ैन हो और अगर आप स्कंद मूवी को देखना चाहते हो और साथ ही साथ इस मूवी को budget and box office collection को जानना चाहते हो तो इस video में अंत तक जरूर बने रहिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना नाम भी ना भूलिएगा। स्कंद द अटैकर अनुवादित Hindu god of war son of lord Shiva एक दो हज़ार तेईस की भारतीय तेलुगु भाषा की एक्शन फिल्म है जो बोयापति श्रीनू के द्वारा लिखित और निर्देशित है और इसमें ही दोनों की श्रेणी की और भाषा की एक्शन फिल्म है जो बोयापति श्रीनू के द्वारा लिखित और निर्देशित अज्जो स्टूडियोज के सहयोग से श्रीनिवास की सिल्वर स्क्रीन के तहत श्रीनिवास की चित्तूरी के द्वारा निर्मित है। फिल्म में ram pothineni दोहरी भूमिकाओं में है, Sreeleela साई मंजरेकर और प्रिंस की सेसिल है। फिल्म की आधिकारिक की घोषणा फरवरी 2022 में अस्थायी की शीर्षक बोयपति रापो के तहत की गई थी, जबकि आधिकारिक का शीर्षक स्कंद की घोषणा जुलाई 2023 में की गई थी। मुख्य फोटोग्राफी अक्टूबर 2022 में शुरू हुई और अगस्त 2023 में समाप्त हुई। संगीत थमन एस के द्वारा रचित है, जबकि छायांकन और उत्पादन क्रमशः संतोष डेडेक और तमी राजू की द्वारा संभाला जाता है। स्कंद को 28 सितंबर 2023 को रिलीज किया गया था और इसे आलोचकों से मिश्रित से नकारात्मक की समीक्षा मिली। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री रायुडू की बेटी की शादी होने वाली है और तेलंगाना के मुख्यमंत्री रंजीत रेड्डी का बेटा जो मेहमान के रूप में विवाह स्थल पर पहुंचा, सभी को आश्चर्यचकित करते हुए विवाह स्थल से भाग गया। इसे दोनों मुख्यमंत्री नाराज हो जाती है और एक दूसरे को चुनौती देती है कि घटना से क्रोधित रायडू ने बदला लेने के लिए संजीत की रंजीत रेड्डी के बेटे को मारने के लिए एक हत्यारे को काम पर लगाया। इस बीच बिना नाम वाला एक नायक रायडू को बेटी और रंजीत रेड्डी की बेटी बिना नाम वाली महिला नायक जो उसकी सहपाठी भी होती है का अपहरण कर लेता है। यह अपहरण काउन ग्रुप कंपनी के सीईओ रुद्रा क्रांति रामकृष्ण राजू से जुड़ा है, जो अपनी मौत की सजा का इंतजार कर रहे हैं और रंजीत रेड्डी और रायडू दोनों ने अपने आवेदन को वैध बनाने से इनकार करने के कारण उन्हें गलत तरीके से जेल में डाल दिया। यह पता चला है कि रामकृष्ण राजू वास्तव में नायक के पिता मणिक्रांत राजू की सबसे अच्छे दोस्त है। नायक रामकृष्ण राजू की बेगुनाही को सबूत की साबित करना चाहता है, क्योंकि उसे अपनी बेटी की रुद्रागंती प्रणीता को किसी भी नुकसान से बचाने के लिए दोष लेने के लिए मजबूर किया गया था, क्योंकि उसे रंजीत और रायडू ने बंदी बना लिया था। कोई विकल्प नहीं होने पर रंजीत और रायडू ने रामकृष्णा राजू को जेल से छुड़ा लिया और जिसके बाद दोनों नायक और उसके परिवार पर हमला किया, जहां नायक की हमशक्ल ने उन्हें बचा लिया। आखिरकार रंजीत और रायडू ने मीडिया के सामने अपने अपराध कबूल कर लिया, जहां उन्हें पता चला कि जिसने नायक और उसके परिवार को बचाया वह वास्तव में मेरको का एक ही मुख्य खात की हत्यारे हैं और रामकृष्ण राजू की बेटी की प्रीणित का प्रेम भी है। 18 फरवरी 2022 को श्रीनिवास सिल्वर स्क्रीन ने अपनी अगली फिल्म की घोषणा की, जो बोयापति त्रिनु के द्वारा निर्देशित है और इसमें ram pothineni मुख्य भूमिका में होंगे। इसे अस्थायी के तौर पर बोयापति रापो नाम दिया गया था। 1 जून 2022 को हैदराबाद में एक मुहूर्तम पूजा आयोजित की गई थी। 5 अक्टूबर 2022 को Sreeleela को पहली बार ram pothineni के साथ मुख्य महिला भूमिका निभाने की घोषणा की गई थी। 3 जुलाई 2023 को एक झलक जारी की गई, जिसमें सकन शीर्षक का पता चला। मुख्य फोटोग्राफी 6 अक्टूबर 2022 को हैदराबाद की रामोजी फिल्म सिटी में पहले शेड्यूल के साथ शुरू हुई। दूसरा शेड्यूल नवंबर में शुरू हुआ और इसमें एक एक्शन सीक्वेंस शामिल था। तीसरा शेड्यूल जनवरी 2023 में शुरू हुआ। शेड्यूल में पोथिनेनी और Sreeleela का एक ही दोषियों में शामिल था। साउंड की और बैकग्राउंड की बैकग्राउंड स्कोर एस की थमन की द्वारा तैयार किया गया, जो कांदीरेंगा और मसाला 2013 और पडंगा चेस्को के बाद पोथिनेनी के साथ अपने चौथे सहयोग में है। सरे नेडू 2016 और अखंड 2021 के बाद बोयापति त्रिनु के साथ तीसरा सहयोग। पहला एल्कन की नी चुट्टू चुट्टू 3 अगस्त 2023 को जारी किया गया था। दूसरा एक।
गंधरमबाई 18 अगस्त 2023 को जारी किया गया था। तीसरा एकल शीर्षक दुमरे दुम्मा 30 अगस्त 2023 को जारी किया गया था। चौथा एकल शीर्षक कलट मामा 18 सितंबर 2023 को जारी किया गया था और सकन को पहले ही 20 अक्टूबर 2023 को हिंदी, तमिल, कन्नड़ और मलयालम भाषाओं की डब संस्करणों के साथ तेलुगु में रिलीज किया जाना था, लेकिन इसे 28 सितंबर 2023 तक बढ़ा दिया गया। सकन को आलोचकों से मिश्रित की समीक्षा मिली। सकारात्मक नकारात्मक की समीक्षा मिली, जिन्होंने पोथिनेनी की प्रदर्शन और एक्शन दृश्यों की प्रशंसा की, जबकि इसकी कहानी और पटकथा की आलोचना की। एक से तेईस तेलुगु ने पैंतीस स्टार दिए और लिखा, सकन एक सामूहिक की प्रदर्शन, ऊर्जावान एक्शन दृश्यों और देखने के लायक की नृत्य प्रस्तुत करती है, जबकि प्रशंसक और जनता इस हाई वोल्टेज मनोरंजन फिल्म का आनंद लेंगे। फिल्म की सरल की फिल्म की सरल कहानी है कि कार्तिकेय की एक्शन दृश्य और सुसत की दूसरा भाग दूसरे को पसंद नहीं आएगा। यदि आप इन पहलुओं से सहमत हुए तो आप इस सप्ताह के अंत में यह फिल्म देख सकती है। टाइम्स ऑफ इंडिया की निशिता नयापति ने 25 स्टार दिए और लिखा, सकन ऐसी फिल्म नहीं है जिसे आप तक की उम्मीद करते हैं, लेकिन जब इसमें केवल राम और कुछ एक्शन सीक्वेंस होते हैं तो मनोरंजन के लिए बहुत कुछ नहीं बचता है। द साउथ फर्स्ट की प्रकाश पचेती ने पंद्रह पाँच स्टार दिए और लिखा, सकन बोयापति त्रेनू की एक नियमित नियमित और फार्मूला बंद कथा है। यह एक तर्कहीन कहानी और बेतुकी कॉमेडी के साथ बड़े पैमाने पर दर्शकों में अर्थहीन अफीम पैदा करता है, यहाँ तक कि मौज मस्ती के दिन को भी खराब कर सकता है। गणेश विसर्जन ओटीटी प्ले की त्रिवर्षन की नादा धूर ने पंद्रह स्टार दिए और लिखा, सगन एक ऐसी फिल्म है जो बोयापति की पिछली फिल्म विनय विद्या राम को भी असीम के रूप से बेहतर बनाएगा। यह कहने के लिए बहुत कुछ नहीं है, यह सिर्फ एक काम की एक बुरा दिन है। फिल्म निर्माता के लिए ram pothineni की पटकथा चयन संबंधी समस्या जारी रही है और संगीतकार की थमन जो कि एक्शन मनोरंजन की शौकीन है, बड़े अंतर से चूक गए। अभिलाषा की चेरुकुरी की सिनेमा एक्सप्रेस ने पंद्रह स्टार दिए और लिखा, सकन शायद ताबूत में आखिरी कील है, हो सकता है जो कि बोयापति फार्मूला है। द हिंदू की संगीत देवी डंडू ने फिल्म की आलोचना की और लिखा, कहानी कहने की चरित्र चित्रण, संगीत या एक्शन कोरियोग्राफी में कोई नवीनता नहीं होने के कारण सकन फूला हुआ है। यह उच्च की डेसिबल समूह की उत्सव के उत्सव में इतना निरंतर है कि आप अपना शोर बनाए रखना चाह सकते हैं, ईयरफोन रश करना आसान है। अंत में जब हमें पता चलता है कि दूसरा भाग होने वाला है तो यह एक खतरे की तरह लगता है। डेक्कन क्रॉनिकल की बीपीएस की प्रकाश ने चरित्र चित्रण और पटकथा लेखन की आलोचना की, जबकि इसे नासमझीपूर्ण की रक्तरंजित एक्शन गायक करार दिया। फिल्म का अंतिम दृश्य एक टैगलाइन अनफोल्ड इन सेकंड के साथ प्रदर्शित होता है, जो कि अगली कड़ी की ओर से इशारा करता है। और Ram Pothineni की एक ही दोनों की और अपने प्रदान के बाद उन्होंने वैशाखी की और आलोचनात्मक की सफलता रेडी 2008 में अभिनय किया। इसके बाद कंदीरेंगा की 2011 की सफलता से पहले वैशाखी की असफलताओं की एक श्रृंखला की गई। पोथिनेनी की अन्य उल्लेखनीय की कार्यों में पंडंगा चिस्को और Ram Pothineni का जन्म 15 मई उन्नीस सौ अट्ठासी को हैदराबाद में मुरली पोथिनेनी के घर हुआ था। वह तेलुगु फिल्म निर्माता त्रिवंती रवि किशोर की भतीजे अभिनेता सरवान उनकी चचेरे भाई है। उनका परिवार विजयवाड़ा, आंध्र प्रदेश का रहने वाला है। पोथिनेनी की पहली बार तमिल भाषा की लघु फिल्म आदियालम 2002 में दिखाई दी, जहां उन्होंने 18 वर्षीय एक ड्रग एडिक्ट की भूमिका निभाई। इसके बाद उन्होंने 2006 में देवदासु के साथ थिएटर में अपनी शुरुआत की। उनकी दूसरी फिल्म ईशा सहानी के साथ जगदम सुकुमार की द्वारा निर्देशित थी। इसके बाद वह त्रिनु वैतला की द्वारा निर्देशित जेनेलिया डिसूजा के साथ रेडी में दिखाई दिए, जो व्यावसायिक के रूप से सफल रही। सफल रही। 2009 में उनकी दो रिलीज मस्का और गणेश जस्ट गणेश 2010 में पोथिनेनी की केवल एक रिलीज थी राम कृष्णा कृष्णा दिल राजू की द्वारा निर्मित और त्रिवास की द्वारा निर्देशित पोथिनेनी की अगली फिल्म कंदीरेंगा 2011 थी। बाद में उन्होंने एडू कांटे की प्रेमता में अभिनय किया। 2012 की तमन्ना के साथ करुणा करण की द्वारा निर्देशित और त्रिवांती रवि किशोर की द्वारा निर्मित। 2013 में पोथिनेनी भास्कर की द्वारा निर्देशित और बीवीएसएन प्रसाद की द्वारा निर्मित कृति खरबंदा के साथ ओंगोल की गीता में दिखाई। उसी वर्ष उन्होंने एक्शन कॉमेडी मसाला में वेंकटेश के साथ सह अभिनय किया, जो हिंदी फिल्म बोल बच्चन की रीमेक थी, जिसका निर्देशन की विजय भास्कर ने किया था और त्रिवंती रवि किशोर की संयुक्त रूप से निर्मित थी। ड्यूस से बाबू।
2015 में पोथिनेनी ने दो फिल्मों में पडंगा चेस्को और शिवा में अभिनय किया, जबकि गोपीचंद मालिनी के द्वारा निर्देशित पडंगा चेस्को एक की व्यावसायिक सफलता थी। शिवम अपने करियर की सबसे बड़ी विफलताओं में से एक के रूप में समाप्त हुआ। 2016 में उनकी दो रिलीज हुई, दोनों उनकी अपनी प्रोडक्शन हाउस त्रित्रवंती मूवीज के द्वारा निर्मित नैनू शैलजा, जो एक व्यावसायिक सफलता थी, और संतोष श्रीनिवास के द्वारा निर्देशित हाइपर, जो बॉक्स ऑफिस पर औसत थी। उनकी 2017 की आने वाली फिल्म विनाधी की ओकांते जिंदगी को मिश्रित समीक्षा मिली। 2018 में उन्होंने त्रिनाधा राव नकीना के द्वारा निर्देशित रोमांटिक कॉमेडी हेले गुरु माँ कोसमे में अभिनय किया। 2019 में उन्होंने एक्शन थ्रिलर आसमार्ट शंकर के लिए निर्देशन पुरी जगन्नाथ के साथ सहयोग किया। कई असफलताओं के बाद पोथिनेनी के लिए यह फिल्म व्यावसायिक के रूप से सफल है। इसने 90 करोड़ से अधिक की कमाई की, जो उनकी करियर की सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्म थी। उनकी 2021 की फिल्म रेड थी, जहां उन्होंने दोहरी भूमिका निभाई थी। यह तमिल फिल्म थंडम 2018 की रीमेक है। 2022 में उन्होंने लिंगुसामी के द्वारा निर्देशित द वॉरियर में अभिनय किया। वहां उन्होंने एक पुलिस अधिकारी की भूमिका निभाई। फिल्म को आलोचकों से नकारात्मक समीक्षा मिली और यह बड़ी व्यावसायिक की विफलता थी। पोथिनेनी को बोयापति श्रीनू की स्कंद में अभिनय के लिए अनुबंधित किया गया कि यह उनकी पहली अखिल भारतीय फिल्म होगी। पोथिनेनी कई बार हैदराबाद टाइम्स के सौंदर्य की वांछनीय पुरुषों को सूची में शामिल किया गया। यह 2017 में ग्यारहवें, 2018 में ग्यारहवें, 2019 में तीसरे और 2020 में दूसरे स्थान पर रहे। पोथिनेनी ने अपना ही पहला ब्रांड समर्थन जॉन अब्राहम के साथ गार्नियर के लिए किया गया था। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज की इस video में हम बात करने वाले हैं साउथ की सुपरस्टार ram pothineni की करियर की सबसे बड़ी मूवी जिसका नाम है स्कंद। तो दोस्तों अगर आप भी ram pothineni की फ़ैन हो और अगर आप स्कंद मूवी को देखना चाहते हो और साथ ही साथ इस मूवी को budget and box office collection को जानना चाहते हो तो इस video में अंत तक जरूर बने रहिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना नाम भी ना भूलिएगा। स्कंद द अटैकर अनुवादित Hindu god of war son of lord Shiva एक 2023 की भारतीय तेलुगु भाषा की एक्शन फिल्म है जो बोयापति श्रीनू के द्वारा लिखित और निर्देशित है और इसमें ही दोनों की श्रेणी की और भाषा की एक्शन फिल्म है जो बोयापति श्रीनू के द्वारा लिखित और निर्देशित अजो स्टूडियोज के सहयोग से श्रीनिवास की सिल्वर स्क्रीन के तहत श्रीनिवास की चित्तूरी के द्वारा निर्मित है। फिल्म में ram pothineni दोहरी भूमिका में है, Sreeleela साई मंजरेकर और प्रिंस की सेसिल है। फिल्म की आधिकारिक की घोषणा फरवरी 2022 में अस्थायी की शीर्षक बोयपति रापो के तहत की गई थी, जबकि आधिकारिक का शीर्षक सकन की घोषणा जुलाई 2023 में की गई थी। मुख्य फोटोग्राफी अक्टूबर 2022 में शुरू हुई और अगस्त 2023 में समाप्त हुई। संगीत थमन एस के द्वारा रचित है, जबकि छायांकन और संपादन क्रमशः संतोष डेडेक और तमी राजू की द्वारा संभाला जाता है। सकन को 28 सितंबर 2023 को रिलीज किया गया था और इसे आलोचकों से मिश्रित से नकारात्मक की समीक्षा मिली। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री रायुडू की बेटी की शादी होने वाली है और तेलंगाना के मुख्यमंत्री रंजीत रेड्डी का बेटा जो मेहमान के रूप में विवाह स्थल पर पहुंचा, सभी को आश्चर्यचकित करते हुए विवाह स्थल से भाग गया। इससे दोनों मुख्यमंत्री नाराज हो जाती है और एक दूसरे को चुनौती देती है कि घटना से क्रोधित रायडू ने बदला लेने के लिए संजीत की रंजीत रेड्डी की बेटे को मारने के लिए एक हत्यारे को काम पर लगाया। इस बीच बिना नाम वाला एक नायक रायडू को बेटी और रंजीत रेड्डी की बेटी बिना नाम वाली महिला नायक जो उसकी सहपाठी भी होती है का अपहरण कर लेता है। यह अपहरण काउन ग्रुप कंपनी के सीईओ रुद्रा क्रांति रामकृष्ण राजू से जुड़ा है, जो अपनी मौत की सजा का इंतजार कर रहे हैं और रंजीत रेड्डी और रायडू दोनों ने अपनी आवेदन को वैध बनाने से इनकार करने के कारण उन्हें गलत तरीके से जेल में डाल दिया। यह पता चला है कि रामकृष्ण राजू वास्तव में नायक के पिता मणिक्रांत राजू की सबसे अच्छे दोस्त है। नायक रामकृष्ण राजू की बेगुनाही को सबूत की साबित करना चाहता है, क्योंकि उसे अपनी बेटी की रुद्रागंती प्रणीता को किसी भी नुकसान से बचाने के लिए दोष लेने के लिए मजबूर किया गया था, क्योंकि उसे रंजीत और रायडू ने बंदी बना लिया था। कोई विकल्प नहीं होने पर रंजीत और रायडू ने रामकृष्णा राजू को जेल से छुड़ा लिया और जिसके बाद दोनों नायक और उसके परिवार पर हमला किया, जहां नायक की हमशक्ल ने उन्हें बचा लिया। आखिरकार रंजीत और रायडू ने मीडिया के सामने अपने अपराध कबूल कर लिया, जहां उन्हें पता चला कि जिसने नायक और उसके परिवार को बचाया वह वास्तव में मेरको का एक ही मुख्य खात की हत्यारे हैं और रामकृष्ण राजू की बेटी की प्रीणीत का प्रेम भी है। 18 फरवरी 2022 को श्रीनिवास सिल्वर स्क्रीन ने अपनी अगली फिल्म की घोषणा की, जो बोयापति श्रीनू के द्वारा निर्देशित है और इसमें ram pothineni मुख्य भूमिका में होंगे। इसे अस्थायी के तौर पर बोयापति रापो नाम दिया गया था। एक जून 2022 को हैदराबाद में एक मुहूर्तम पूजा आयोजित की गई थी। 5 अक्टूबर 2022 को Sreeleela को पहली बार ram pothineni के साथ मुख्य महिला भूमिका निभाने की घोषणा की गई थी। 3 जुलाई 2023 को एक झलक जारी की गई, जिसमें सकन शीर्षक का पता चला। मुख्य फोटोग्राफी 6 अक्टूबर 2022 को हैदराबाद की रामोजी फिल्म सिटी में पहले शेड्यूल के साथ शुरू हुई। दूसरा शेड्यूल नवंबर में शुरू हुआ और इसमें एक एक्शन सीक्वेंस शामिल था। तीसरा शेड्यूल जनवरी 2023 में शुरू हुआ। शेड्यूल में पोथिनेनी और Sreeleela का एक ही दृश्यों में शामिल था। साउंड की और बैकग्राउंड की बैकग्राउंड स्कोर एस की थमन की द्वारा तैयार किया गया, जो कांदीरेंगा और मसाला 2013 और पडंगा चेस्को के बाद पोथिनेनी के साथ अपने चौथे सहयोग में है। सरे नेडू 2016 और अखंड 2021 के बाद बोयापति श्रीनू के साथ तीसरा सहयोग। पहला एल्कन की नी चुट्टू चुट्टू 3 अगस्त 2023 को जारी किया गया था। दूसरा एक शीर्षक गंधरमबाई 18 अगस्त 2023 को जारी किया गया था। तीसरा एकल शीर्षक दुमरे दुम्मा 30 अगस्त 2023 को जारी किया गया था। चौथा एकल शीर्षक कलट मामा 18 सितंबर 2023 को जारी किया गया था। और सकन को पहले ही 20 अक्टूबर 2023 को हिंदी, तमिल, कन्नड़ और मलयालम भाषाओं की डब संस्करणों के साथ तेलुगु में रिलीज किया जाना था, लेकिन इसे 28 सितंबर 2023 तक बढ़ा दिया गया। सकन को आलोचकों से मिश्रित की समीक्षा मिली। सकारात्मक नकारात्मक की समीक्षा मिली, जिन्होंने पोथिनेनी के प्रदर्शन और एक्शन दृश्यों की प्रशंसा की, जबकि इसकी कहानी और पटकथा की आलोचना की। एक से तेईस तेलुगु ने 35 स्टार दिए और लिखा, सकन एक सामूहिक की प्रदर्शन, ऊर्जावान एक्शन दृश्यों और देखने के लायक की नृत्य प्रस्तुत करती है, जबकि प्रशंसक और जनता इस हाई वोल्टेज मनोरंजन फिल्म का आनंद लेंगे। फिल्म की सरल की फिल्म की सरल कहानी है कि कार्तिकेय की एक्शन दृश्य और सुसत की दूसरा भाग दूसरे को पसंद नहीं आएगा। यदि आप इन पहलुओं से सहमत हुए तो आप इस सप्ताह के अंत में यह फिल्म देख सकते हैं। टाइम्स ऑफ इंडिया की निशिता नयापति ने 25 स्टार दिए और लिखा, सकन ऐसी फिल्म नहीं है जिसे आप तक की उम्मीद करते हैं, लेकिन जब इसमें केवल राम और कुछ एक्शन सीक्वेंस होते हैं तो मनोरंजन के लिए बहुत कुछ नहीं बचता है।
The south first की प्रकाश पचेती ने पंद्रह पाँच स्टार दिए और लिखा, सकन बोयापति त्रेनु की एक नियमित नियमित और फार्मूला बंद कथा है। यह एक तर्कहीन कहानी और बेतुकी कॉमेडी के साथ बड़े पैमाने पर दर्शकों में अर्थहीन अफीम पैदा करता है, यहाँ तक कि मौज मस्ती के दिन को भी खराब कर सकता है। गणेश विसर्जन ओटीटी प्ले की त्रिवर्तन की नादा धूर ने पंद्रह स्टार दिए और लिखा, सगन एक ऐसी फिल्म है जो बोयापति की पिछली फिल्म विनय विद्या राम को भी असीम के रूप से बेहतर बनाएगा। यह कहने के लिए बहुत कुछ नहीं है, यह सिर्फ एक काम की एक बुरा दिन है। फिल्म निर्माता के लिए Ram Pothineni की पटकथा चयन संबंधी समस्या जारी रही है और संगीतकार की थमन जो कि एक्शन मनोरंजन की शौकीन है, बड़े अंतर से चूक गए। अभिलाषा की चेरुकुरी की सिनेमा एक्सप्रेस ने पंद्रह स्टार दिए और लिखा, सकन शायद ताबूत में आखिरी कील है हो सकता है जो कि बोयापति फार्मूला है। द हिंदू की संगीत देवी डंडू ने फिल्म की आलोचना की और लिखा, कहानी कहने की चरित्र चित्रण, संगीत या एक्शन कोरियोग्राफी में कोई नवीनता नहीं होने के कारण सकन फूला हुआ है। यह उच्च की डेसिबल समूह की उत्सव के उत्सव में इतना निरंतर है कि आप अपना शोर बनाए रखना चाह सकते हैं। ईयरफोन रश करना आसान है। अंत में जब हमें पता चलता है कि दूसरा भाग होने वाला है तो यह एक खतरे की तरह लगता है। डेक्कन क्रॉनिकल की बीपीएस की प्रकाश ने चरित्र चित्रण और पटकथा लेखन की आलोचना की, जबकि इसे नासमझी प्रून की रक्त रंजित एक्शन गया करार दिया। फिल्म का अंतिम दृश्य एक टैगलाइन अनफोल्ड इन सकन के साथ प्रदर्शित होता है जो कि अगली कड़ी की ओर से इशारा करता है। और Ram Pothineni की एक ही दोनों की और अपने प्रदान के बाद उन्होंने वैशाखी की और आलोचनात्मक की सफलता रेडी 2008 में अभिनय किया। इसके बाद कंडीरिंगा की 2011 की सफलता से पहले वैशाखी की असफलताओं की एक श्रृंखला की गई। पोथिनेनी की अन्य उल्लेखनीय की कार्यों में पंडंगा चिस्को और Ram Pothineni का जन्म 15 मई उन्नीस सौ अट्ठासी को हैदराबाद में मुरली पोथिनेनी के घर हुआ था। वह तेलुगु फिल्म निर्माता त्रिवंती रवि किशोर की भतीजे अभिनेता सरवान उनकी चचेरे भाई है। उनका परिवार विजयवाड़ा, आंध्र प्रदेश का रहने वाला है।
Pothineni की पहली बार तमिल भाषा की लघु फिल्म आदियालम 2002 में दिखाई दी, जहां उन्होंने 18 वर्षीय एक ड्रग एडिक्ट की भूमिका निभाई। इसके बाद उन्होंने 2006 में देवदासु के साथ थिएटर में अपनी शुरुआत की। उनकी दूसरी फिल्म ईशा सहानी के साथ जगदम सुकुमार की द्वारा निर्देशित थी। इसके बाद वह त्रिनु वैतला की द्वारा निर्देशित जेनेलिया डिसूजा के साथ रेडी में दिखाई दिए, जो व्यावसायिक के रूप से सफल रही। सफल रही। 2009 में उनकी दो रिलीज मस्का और गणेश जस्ट गणेश। 2010 में पोथिनेनी की केवल एक रिलीज थी राम कृष्णा कृष्णा दिल राजू की द्वारा निर्मित और त्रिवास की द्वारा निर्देशित पोथिनेनी की अगली फिल्म कंदीरेंगा 2011 थी। बाद में उन्होंने एडू कांटे की प्रेमता में अभिनय किया। 2012 की तमन्ना के साथ करुणा करण की द्वारा निर्देशित और त्रवांती रवि किशोर की द्वारा निर्मित। 2013 में पोथिनेनी भास्कर की द्वारा निर्देशित और बी वी एस एन प्रसाद की द्वारा निर्मित कृति खरबंदा के साथ ओंगोल की गीता में दिखाई। उसी वर्ष उन्होंने एक्शन कॉमेडी मसाला में वेंकटेश के साथ सह अभिनय किया, जो हिंदी फिल्म बोल बच्चन की रीमेक थी, जिसका निर्देशन की विजय भास्कर ने किया था और त्रिवंती रवि किशोर की संयुक्त रूप से निर्मित थी ड्यूस बाबू। 2015 में पोथिनेनी ने दो फिल्मों में पडंगा चिस्को और शिवा में अभिनय किया, जबकि गोपीचंद मालिनी के द्वारा निर्देशित पडंगा चिस्को एक की व्यावसायिक की सफलता थी। शिवम अपने करियर की सबसे बड़ी विफलताओं में से एक के रूप में समाप्त हुआ। 2016 में उनकी दो रिलीज हुई, दोनों उनकी अपनी प्रोडक्शन हाउस त्रिवंती मूवीज के द्वारा निर्मित नैनो शैलजा, जो एक व्यावसायिक की सफलता थी, और संतोष श्रीनिवास के द्वारा निर्देशित हाइपर, जो बॉक्स ऑफिस पर औसत थी। उनकी 2017 की आने वाली फिल्म विनाधी की ओकांते जिंदगी को मिश्रित समीक्षा मिली। 2018 में उन्होंने त्रिनाथा राव नकीना के द्वारा निर्देशित रोमांटिक कॉमेडी हेले गुरु माँ कोसमे में अभिनय किया। 2019 में उन्होंने एक्शन थ्रिलर आसमार्ट शंकर के लिए निर्देशन पुरी जगन्नाथ के साथ सहयोग किया। कई असफलताओं के बाद पोथिनेनी के लिए यह फिल्म व्यावसायिक के रूप से सफल है। इसने नब्बे करोड़ से अधिक की कमाई की, जो उनकी करियर की सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्म थी। उनकी 2021 की फिल्म रेड थी, जहां उन्होंने दोहरी भूमिका निभाई थी। यह तमिल फिल्म थंडम 2018 की रीमेक है। 2022 में उन्होंने लिंगुसामी के द्वारा निर्देशित द वॉरियर में अभिनय किया। वहां उन्होंने एक पुलिस अधिकारी की भूमिका निभाई। फिल्म को आलोचकों से नकारात्मक समीक्षा मिली और यह बड़ी व्यावसायिक की विफलता थी। पोथिनेनी को बोयापति श्रीनू की स्कंद में अभिनय के लिए अनुबंधित किया गया कि यह उनकी पहली अखिल भारतीय फिल्म होगी। पोथिनेनी कई बार हैदराबाद टाइम्स के सौंदर्य की वांछनीय पुरुषों को सूची में शामिल किया गया। यह 2017 में ग्यारहवें, 2018 में ग्यारहवें, 2019 में तीसरे और 2020 में दूसरे स्थान पर रहे। पोथिनेनी ने अपना ही पहला ब्रांड समर्थन जॉन अब्राहम के साथ गार्नियर के लिए किया गया था। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज की इस video में हम बात करने वाले हैं साउथ की सुपरस्टार ram pothineni की करियर की सबसे बड़ी मूवी जिसका नाम है स्कंद। तो दोस्तों अगर आप भी ram pothineni की फ़ैन हो और अगर आप स्कंद मूवी को देखना चाहते हो और साथ ही साथ इस मूवी को budget and box office collection को जानना चाहते हो तो इस video में अंत तक जरूर बने रहिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना नाम भी ना भूलिएगा। स्कंद द अटैकर अनुवादित Hindu god of war son of Lord Shiva एक 2023 की भारतीय तेलुगु भाषा की एक्शन फिल्म है जो बोयापति श्रीनू के द्वारा लिखित और निर्देशित है और इसमें ही दोनों की श्रेणी की और भाषा की एक्शन फिल्म है जो बोयापति श्रीनू के द्वारा लिखित और निर्देशित अजो स्टूडियोज के सहयोग से श्रीनिवास की सिल्वर स्क्रीन के तहत श्रीनिवास की चित्तूरी के द्वारा निर्मित है। फिल्म में ram pothineni दोहरी भूमिकाओं में है, Sreeleela साई मंजरेकर और प्रिंस की सेसिल है। फिल्म की आधिकारिक की घोषणा फरवरी 2022 में अस्थायी की शीर्षक बोयपति रापो के तहत की गई थी, जबकि आधिकारिक का शीर्षक स्कंद की घोषणा जुलाई 2023 में की गई थी। मुख्य फोटोग्राफी अक्टूबर 2022 में शुरू हुई और अगस्त 2023 में समाप्त हुई। संगीत थमन एस के द्वारा रचित है, जबकि छायांकन और संपादन क्रमशः संतोष डेडेक और तमी राजू की द्वारा संभाला जाता है। स्कंद को 28 सितंबर 2023 को रिलीज किया गया था और इसे आलोचकों से मिश्रित से नकारात्मक की समीक्षा मिली। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री रायुडू की बेटी की शादी होने वाली है और तेलंगाना के मुख्यमंत्री रंजीत रेड्डी का बेटा जो मेहमान के रूप में विवाह स्थल पर पहुंचा, सभी को आश्चर्यचकित करते हुए विवाह स्थल से भाग गया। इससे दोनों मुख्यमंत्री नाराज हो जाती है और एक दूसरे को चुनौती देती है कि घटना से क्रोधित रायडू ने बदला लेने के लिए संजीत की रंजीत रेड्डी के बेटे को मारने के लिए एक हत्यारे को काम पर लगाया। इस बीच बिना नाम वाला एक नायक रायडू को बेटी और रंजीत रेड्डी की बेटी बिना नाम वाली महिला नायक जो उसकी सहपाठी भी होती है का अपहरण कर लेता है। यह अपहरण काउन ग्रुप कंपनी के सीईओ रुद्रा क्रांति रामकृष्ण राजू से जुड़ा है, जो अपनी मौत की सज़ा का इंतजार कर रहे हैं। और रंजीत रेड्डी और रायडू दोनों ने अपनी आवेदन को वैध बनाने से इनकार करने के कारण उन्हें गलत तरीके से जेल में डाल दिया। यह पता चला है कि रामकृष्ण राजू वास्तव में नायक के पिता मणिक्रांत राजू की सबसे अच्छे दोस्त है। नायक रामकृष्ण राजू की बेगुनाही को सबूत की साबित करना चाहता है, क्योंकि उसे अपनी बेटी की रुद्रागंती प्रणीता को किसी भी नुकसान से बचाने के लिए दोष लेने के लिए मजबूर किया गया था, क्योंकि उसे रंजीत और रायडू ने।